नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल मिश्रा और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel SSCtube powered by Oliveboard में। क्या हालचाल, धमाल मचाने के लिए तैयार? monthly current affairs august 2021 आप सभी के सामने हाजिर है। कर दीजिए वीडियो को थोड़ा सा शेयर, और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एडवांस में लाइक कर दीजिए, क्योंकि ये वीडियो निश्चित तौर पर आपको पसंद आने वाला है। काफी मेहनत के साथ पर डे न्यूज के हिसाब से, यानी कि पर डे यानी प्रतिदिन के हिसाब से जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज है उसका कलेक्शन यहां पर बनाया गया है, और ये पार्ट हमेशा आपके आने वाले पार्ट जो भी एग्जाम है उनके लिए काफी ज्यादा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो I think आप सभी पहले से ही जानते हैं कि ये jaljala सीरीज जो है, आज मैं आपको बताता हूं कि इसका नाम jaljala कैसे पड़ा। जब मैं पिछले प्लेटफॉर्म पे था तो ये हुआ कि कुछ ऐसा किया जाए जैसे एक बार में ही काफी सारी चीजें लोगों को मिल जाएं या स्टूडेंट्स को मिल जाए। तो ये हुआ कि क्या किया जाए, तो हुआ कि चलो मैराथन करते हैं। अब क्योंकि मैराथन करना था, रात भर का प्लान बना कि रात भर मैराथन करेंगे, पहली बार मैराथन करनी थी, तो ये प्लान बना कि सब लोग मिल करके इसको एक नाम देते हैं। और फिर ये नाम मेरे दिमाग में आया क्योंकि हम बहुत सारी एनर्जी को इकट्ठा करते हैं और फिर जब वो एनर्जी ट्रांसफॉर्म होती है तो it's a form of jaljala. जलजला का मतलब होता है भूकंप आना, या एक तरह का जब पृथ्वी में एनर्जी एक जगह इकट्ठी हो जाती है और फिर उसके बाद वो ट्रांसफॉर्म करती है, तो उससे इसका नाम थोड़ा सा बना है कि हमारी जो एनर्जी होती है वो आप तक ट्रांसफॉर्म हो पाए। और उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग यहां पर लाइव आ गए हैं और वेरी वेरी गुड इवनिंग है, लेकिन अभी भी बहुत कम संख्या है, कोई बात नहीं, जो, जो आते रहेंगे वो लाइक करते रहेंगे। आज के current affairs के बीच बीच में मैं आपको एक कहानी भी सुनाऊंगा, अभिमन्यु की कहानी है वो, और काफी ज्यादा उससे प्रेरणा भी मिलती है। लेकिन बिना कोई समय गवाए आज ले चलते हैं आपको current affairs की ओर। अगस्त के जो इंपॉर्टेंट current affairs हैं, लगभग 100 क्वेश्चंस यहाँ हैं, 100 से 120 क्वेश्चन यहाँ पर हैं जो अगस्त में इंपॉर्टेंट बन रहे थे, क्योंकि अभी हाल ही में जैसे एनटीपीसी का एग्जाम होने वाला है या सीबीटी टू का एग्जाम होने वाला है, तो उसके बारे में भी मैंने सोचा और मैंने प्रीवियस ईयर पेपर को अध्ययन किया, यानी कि जो एसएससी पूछ रहा है, टीसीएस पूछ रहा है, उसके आधार पर मुझे नजर आया कि कुछ चीजें और मुझे शामिल करनी चाहिए current affairs में, और वो मैंने यहां पर शामिल की है। आज का पहला प्रश्न यह है कि केंद्र सरकार ने भारत में कितने टाइगर रिजर्व को सीएटीएस मान्यता प्रदान की है। सीएटीएस का मतलब होता है कंजर्वेशन एश्योर्ड टाइगर स्टैंडर्ड। तो कितने ऐसे टाइगर रिजर्व हैं जिनको ये मान्यता इस बार दी गई है? आपको सिर्फ कमेंट का, सिर्फ आपको ऑप्शन का नंबर मेंशन करना है। यहां पर राइट आंसर हो जाएगा 14। 14 is a very good. केंद्र सरकार ने उनतीस जुलाई, उनतीस जुलाई को क्या मनाते हैं? अंतरराष्ट्रीय बाघ दिवस के तौर पर मनाया जाता है। तो 14 बाघ रिजर्व को सीएटीएस की मान्यता प्रदान की है। ये 14 हैं कौन से, ये आपको बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है, बट एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। अच्छा, वर्तमान समय में भारत में कितने टाइगर रिजर्व हैं? तो वर्तमान समय में बावन टाइगर रिजर्व हैं। कुछ सोर्सेज आपको तिरपन भी दिखाएंगे, लेकिन मैं आपको बता दूं कि अभी हाल फिलहाल बावन ऑफिशियली टाइगर रिजर्व है। गुरु घासीदास टाइगर रिजर्व जो है, जो नेशनल पार्क था, उसको टाइगर रिजर्व का दर्जा प्राप्त होने वाला है।
लेकिन अभी भी उसकी ऑफिशियल जो प्रोक्योरमेंट है वो बाकी है, जो डॉक्यूमेंटेशन है वो पूरा बाकी है। तो अभी आप उसको 53 टाइगर रिजर्व नहीं कहेंगे। अभी भारत के अंदर बावन टाइगर रिजर्व है और बावनवां टाइगर रिजर्व आपका रामगढ़ विषधारी, रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व, ये कहां पर है? ये आपका राजस्थान में है, इसको याद रखिएगा। विश्व टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? हर साल आपका 29 जुलाई को विश्व टाइगर दिवस मनाया जाता है। असम में बाघों की आबादी एक सौ उनसठ से बढ़कर 200 हो गई है। असम में तीन टाइगर रिजर्व काजीरंगा, मानस, ओरांग को global conservation assured tiger standards की मान्यता प्राप्त है। तो कंजर्वेशन एश्योर्ड टाइगर स्टैंडर्ड यानी कि वहां पे सभी तरह के, जैसे आप सभी समझते हैं कि मान्यता प्राप्त हो गई है, उनको एक तरह से एक्रेडिटेशन मिल गया है, तो ये उस लिए मिला है कंजर्वेशन ऑफ टाइगर एश्योर्ड के लिए। तो अगला प्रश्न है, हाल ही में सफल structured assessment for analysis learning यानी कि तीन, पांच और आठ के जो बच्चे हैं उनको किस तरीके से असेसमेंट किया जाए, किस तरह से उनका मूल्यांकन किया जाए, इसको लेकर के अभी हाल ही में एक प्लेटफॉर्म शुरू किया गया था। ये प्लेटफॉर्म किसने इनॉग्रेट किया था? ये प्लेटफॉर्म आपके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इसको इनॉग्रेट किया था। भारत में वर्तमान समय में दो हज़ार नौ सौ सड़सठ टाइगर हैं। वेरी गुड। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ग्रेड तीन, पांच और आठ के लिए सीबीएसई बोर्ड द्वारा सफल नाम का एक लर्निंग स्ट्रक्चर शुरू किया है। अब पूछा क्या सकता है, सफल का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, तो structured assessment for analysis learning, ये मूल्यांकन के लिए बनाया गया है। और जो आपकी न्यू एजुकेशन पॉलिसी या नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 आई है, ये उसी के अनुरूप है। अगला प्रश्न, नागालैंड की किस मिर्च को पहली बार लंदन में निर्यात किया गया है? आपके उत्तर का इंतजार रहेगा मुझे। अच्छा, विश्व की सबसे तीखी मिर्च कौन सी है, उसका नाम जानते हैं आप? विश्व की सबसे तीखी मिर्च खा लो तो भन्नाटा आ जाए, मतलब दिमाग सन्ना आ जाएगा। कैरोलिना रीपर। कैरोलिना रीपर जो है ये विश्व की वर्तमान समय में सबसे तीखी मिर्च है। मिर्च का तीखापन जो है वो स्कॉबिले हीट यूनिट में नापा जाता है। स्कॉबिले हीट यूनिट का मतलब यह है कि कितनी जितना यूनिट ये ज्यादा होगा उतनी तीखी मिर्च होगी। तो फिलहाल जो मिर्च है उसका नाम है आपका डल्ले खुरसानी, नहीं भूत जुलोकिया या राजा मिर्च, उसको राजा मिर्च या भूत जुलोकिया भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भूत जुलोकिया। इसको पहली बार लंदन की ओर निर्यात किया गया है, यानी कि लंदन की ओर भेजा गया है। आयात का मतलब आना, निर्यात का मतलब जाना। तो नागालैंड से राजा मिर्च की एक खेप, जिसे किंग मिर्च या भूत जुलोकिया भी कहा जाता है, पहली बार लंदन में निर्यात की गई है। 2007 में इसे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड द्वारा दुनिया की सबसे तीखी मिर्च घोषित किया गया था, लेकिन बाद में ये खिताब कैरोलिना रीपर लेकर निकल गई। कैरोलिना रीपर छोटी सी मिर्ची होती है, लाल लाल, मुंह में रखो बताते कि एकदम, मैं एक दिन सोचता हूं मैं ट्राई करूंगा, है ना। कभी कभी जानते हो आदमी को अजीब अजीब शौक होते हैं। जैसे आपने हॉरर फिल्म देखी होगी तो हॉरर फिल्म में मतलब देखते हैं तो लगता है कि यार मतलब पता है कि इसमें टेंशन होगी देखने में, लेकिन फिर भी देखेंगे। इसी प्रकार मिर्च भी है, खाने में पता है कि तीखापन आएगा, लेकिन फिर भी मन करता है खाने का। एक और टाइगर रिजर्व से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, NatWest group earth heroes award किसे प्रदान किया गया? ठीक है, बिल्कुल लाइव करा दीजिए एकदम। हम्म, हम्म। नागालैंड का राजकीय भाषा इंग्लिश है, बिल्कुल बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
ठीक है, आगे आगे आते रहिए, जाते रहिए, आते रहिए, जाते रहिए, कहीं जाइए नहीं। नागालैंड में हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाया जाता है। देखिए डिटेल के लिए मैं आपको डेली current affairs पढ़ाता हूं, लेकिन आप लोग यहां पर बता सकते हो क्या क्या है। सर कहां होती है? ये आपको मिलेगी साउथ अमेरिका में, दक्षिण अमेरिका में, कैरोलिना। सतपुड़ा टाइगर रिजर्व को NatWest group earth heroes award के रूप में सम्मानित किया गया है। किसको किया गया है? सतपुड़ा। ये कहां पर है? पंचमढ़ी, मध्य प्रदेश में एक जगह है पंचमढ़ी। पंचमढ़ी मध्य प्रदेश होशंगाबाद जिले में है। कुल क्षेत्र इक्कीस सौ तीस वर्ग किलोमीटर है। बेहतर संरक्षण के कारण इनको नेटवेस्ट ग्रुप और अर्थ हीरोज अवार्ड दिया गया। अगस्त महीने के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की मेजबानी कौन कर रहा है या अध्यक्षता कौन कर रहा है? बिल्कुल पीडीएफ मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा, पीडीएफ बिल्कुल मिलेगा, हर पीडीएफ मिलता है। यही तो हमारे current affairs की खास बात है भाई। एक साल के लिए कार्यकाल मिला है हमें संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का, और चूंकि इसमें दस नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं और पांच परमानेंट मेंबर होते हैं। पांच परमानेंट मेंबर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के कौन से हैं? यूएसए है, फ्रांस है, रशिया है, चाइना है। इनको वीटो पावर प्राप्त होता है, एकदम कर देंगे तो मतलब रुक जाएगा मामला सारा। और दस जो होते हैं वो नॉन परमानेंट यानी कि अस्थायी सदस्य होते हैं। तो भारत इसमें अस्थायी सदस्य के रूप में चुना गया है और हर दो साल के कार्यकाल के बाद इनको नए सदस्य चुने जाते हैं। तो भारत का दो साल का कार्यकाल जो है वो एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से शुरू हुआ था, जिसमें भारत जो है अगस्त माह में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता कर रहा है। और पीएम मोदी यूएनएससी की बैठक की अध्यक्षता करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री रहे। भारत और इंडोनेशिया नौसेनाओं के बीच तीस से इकतीस जुलाई दो हज़ार तक किस संयुक्त सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया? भारत और इंडोनेशिया, ध्यान से करिएगा, गड़बड़ मत कर देना। देखो एक बात तो कंफर्म है कि युद्ध अभ्यास जो है ये इंडिया और यूएसए के बीच होता है, और इस बार ये कहां किया गया? महाजन फील्ड रेंज राजस्थान में। इस बार ये कहां पर आयोजित किया गया? महाजन फील्ड रेंज राजस्थान में इस बार इसका आयोजन किया गया। ठीक है, आगे अगर हम लोग बात कर लें दस्तलिक, तो दस्तलिक जो है वो इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में हुआ। इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में हुआ, इंडिया और उज्बेकिस्तान के बीच में। चौबटिया, चौबटिया कहां पर है आपका? चौबटिया उत्तराखंड में हुआ। Corbett is the right answer. Corbett जो है वो भारत और इंडोनेशिया के बीच में अभी हाल ही में आयोजित किया गया। इसके अलावा वज्र प्रहार भी एक होता है। वज्र प्रहार भी किसके बीच में होता है? वज्र प्रहार भी इंडा, इंडिया और यूएसए के बीच में किया जाता है। वज्र प्रहार जो है इंडिया और यूएसए के बीच में होता है। इस बार कहाँ आयोजित हुआ था? इस बार यह आयोजित हुआ था हिमाचल प्रदेश के बकलोह में। कहाँ पर आयोजित हुआ था? हिमाचल प्रदेश के बकलोह में। कर लेंगे, बहुत बढ़िया। यार अभी भी मैं देख पा रहा हूं कि यार आप लोग अभी शेयर नहीं किए हो वीडियो को, कर दो भाई, है ना। अभी लोगों को पता नहीं है तो आते नहीं है, धीरे धीरे पता चल जाएगा तो और ज़्यादा लोग आने लगेंगे। डिफेंस एक्सपो, जैसे कि हमारी जो डिफेंस की एक प्रदर्शनी होती है हर साल, 11 से 13 मार्च के बीच में किस शहर में इसका आयोजन किया जाएगा। इसमें एक प्रश्न और इंपॉर्टेंट बन सकता है कि डिफेंस एक्सपो का कौन सा एडिशन जो है वो इस बार आयोजित होने वाला है। 11 से 13 मार्च 2022, 11 से 13 मार्च 2022 में इसका आयोजन किया जाएगा। ठीक है, अभी सब आ जाएगा दिनेश, समुद्र शक्ति भी आ जाएगा, कॉर्पोरेट भी आ जाएगा, सारे आ जाएंगे। अगस्त में जितने हुए हैं वो सारे आ जाएंगे। ठीक है, चलो कहां पर किया जाएगा? हाँ, ये है आपका गांधीनगर। कहां पर आयोजित किया जाएगा? गुजरात के गांधीनगर में। ये कौन सा एडिशन होगा? ये ट्वेल्थ एडिशन होगा। 12वीं प्रदर्शनी जो है वो आयोजित की जाएगी। इसका विषय है भारत रक्षा उत्पादन क्षेत्र का उभरता हुआ केंद्र, Bharat India emerging centre for defence production, defence manufacturing. Next one, ये क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। गिव मी वन सेकेंड, एक सेकेंड के लिए मैं आपके सामने ही हूं, बस मैं थोड़ा सा एक चीज और करनी है मुझे, देख कर मैं वापस आ रहा हूं। एक सेकेंड, एक सेकेंड, आप इसका आंसर करो सब लोग। चलिए, तो फिलहाल भारतीय सेना के उप प्रमुख नौसेना के, यानी कि आप इसे कह सकते हैं deputy chief of Indian navy S N Ghormade. अच्छा, अभी हाल ही में vice chief of Indian navy चुने गए थे, vice chief of naval staff, vice chief of naval staff, vice chief of naval staff कौन चुने गए? ये सब इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। रवनीत सिंह, कौन चुने गए? रवनीत सिंह। ये तो एस एन घोरमडे हैं, ये डिप्टी चीफ चुने गए। एस एन घोरमडे जो है वो डिप्टी चीफ चुने गए हैं, और नहीं ये डिप्टी चीफ चुने गए हैं रवनीत सिंह, और ये वाइस चीफ है एस एन घोरमडे। इसके अलावा ये डेप्टी कर लीजिएगा, यहाँ पे जो ये स्पेलिंग लिखी हुई है वो गलत है। उप प्रमुख दोनों ही होते हैं, डेप्टी भी उप प्रमुख ही होते हैं और वाइस भी होते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा सा करेक्शन करना है। Vice chief of naval staff S N Ghormade, deputy chief of naval staff Ravneet Singh, इसको याद रखिएगा। अच्छा, vice chief of air staff कौन चुने गए अभी हाल ही में? विवेक राम चौधरी, विवेक राम चौधरी, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, vice chief of air staff, A for air staff. अच्छा, vice chief of army staff कौन है? थल सेना के उपाध्यक्ष थल चंडी प्रसाद मोहंती, चंडी प्रसाद मोहंती। और मुझे मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे मतलब चीफ ऑफ स्टाफ बताने की जरूरत नहीं है। जैसे चीफ ऑफ नेवल स्टाफ कौन है? एडमिरल करम सिंह। एयर स्टाफ कौन है? चीफ ऑफ मतलब कि सबसे बड़े अधिकारी आपके राकेश सिंह भदौरिया। और आर्मी के कौन है? मनोज मुकुंद नरवाने, ठीक है, एम एम नरवाने, ठीक। चलो बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। तो vice admiral S N Ghormade को vice chief of ये अशोक कुमार से deputy chief of naval staff का पदभार ग्रहण किया है। वाइस चीफ है, यहाँ पर डिप्टी जहां पे लिखा हुआ है उसको वाइस कर लीजिएगा, थोड़ा सा करेक्शन है वहां पर, ठीक। प्रतिष्ठित राष्ट्रीय लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? लोकमान्य तिलक पुरस्कार सामाजिक प्रेरणा के लिए दिया जाता है और इस बार ये पुरस्कार जो है वो साइरस पूनावाला को दिया गया। साइरस पूनावाला का संबंध किससे है? सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया से है इनका संबंध, ये इसके संस्थापक रहे हैं। अदार पूनावाला जो है वो इनके बेटे हैं। तो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की जो वैक्सीन है जो हम लोग को लग रही है, क्या आप उस वैक्सीन का नाम बता सकते हैं? देखिए हमारे पास दो वैक्सीन है, एक कोविशील्ड है, एक कोवैक्सीन है। आपको बताना है कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की वैक्सीन कौन सी है, कोविशील्ड है कि कोवैक्सीन है। मैंने दो ऑप्शन दिए, मतलब फिफ्टी फिफ्टी हो गया आपके लिए, कौन सी है। तो लोकमान्य तिलक पुरस्कार किसको दिया है? साइरस पूनावाला को। किससे संबंधित है? सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया से, ठीक है। बताइए कौन सी वैक्सीन है, कोविशील्ड है कि कोवैक्सीन है? सी फॉर साइरस पूनावाला, बहुत बढ़िया। Covishield is the right answer. Covishield जो है वो आपकी कोवैक्सीन भारत बायोटेक की है। तो इसरो और नासा मिलकर के एक उपग्रह लॉन्च करने वाले हैं। ये उपग्रह आपका 2023 तक लॉन्च किया जाएगा और इसका नाम होगा निसार। क्या नाम होगा? NISAR. NASA ISRO synthetic aperture radar satellite है। तो इसरो नासा संयुक्त mission NISAR, NASA ISRO synthetic aperture radar उपग्रह, जिसका उद्देश्य राडार छवियों का उपयोग करना है, इसको 2023 की शुरुआत में लॉन्च किया जाएगा। अच्छा, नासा के अभी हाल ही में जो प्रशासक हैं यानी एडमिनिस्ट्रेटर हैं वो बदल दिए गए। उनका नाम क्या है? उनका नाम है बिल नेल्सन। उनका नाम क्या है? Bill Nelson. और इसरो के हेड कौन है? के सिवान, कैलाश वादिवी सिवान। जल्दी जल्दी करना है, क्वेश्चन ज्यादा है तो कम समय में हमको ज्यादा रिपीट करना है, इसलिए। एनसीबी के प्रमुख कौन बनाए गए हैं? यानी अगर आप गांजा वांजा लेकर घूमेंगे तो ये वाले आपको पकड़ लेंगे, एनसीबी। तो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के हेड कौन बनाए गए हैं? नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के हेड कौन बनाए गए हैं, बताइए फटाफट। अच्छा, एक चीज और यहां पर बनती है, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो से मुझे याद आया, इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी कि पूरे विश्व में जो संस्था मादक द्रव्यों की तस्करी को रोकने के लिए है, उसका मुख्यालय कहां पर है? उसका मुख्यालय वियना में है। और अभी हाल ही में एक भारतीय महिला, पहली बार कोई महिला जो है वो आईएनसीबी की डायरेक्टर बनाई गई है, उनका नाम है जगजीत पावड़िया। उनका नाम क्या है? जगजीत पावड़िया। बहुत इंपॉर्टेंट है, बेहद इंपॉर्टेंट, डायरेक्ट पूछा जाएगा। Eshan Pradhan is the right answer. इनको एनसीबी का डायरेक्टर जनरल बनाया गया है, यानी कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का डायरेक्टर जनरल इनको बनाया गया है। मुकेश शर्मा गलत है। मुकेश शर्मा जो है ये आईआईटी कानपुर से हैं, आईआईटी कानपुर से हैं।
<coughs> आईआईटी कानपुर से हैं और इनको अभी हाल ही में ऑनरेरी बोर्ड में <coughs> सम्मानी बोर्ड में शामिल किया गया है WHO में। सम्मानी सम्मानित मेंबर बनाए गए हैं ऑनरेरी बोर्ड के WHO में, ठीक है। विवेक राम चौधरी के बारे में बात कर ही लिया, ये वो है, ठीक है। तो एस एन प्रधान जो है उनके बारे में आपको पता चल गया कि एस एन प्रधान जो है वो एनसीबी के हेड बनाए गए हैं। आगे एक AUGUST 2021 से नए लेखा महानियंत्रक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Controller general of accounts. It's a CGA not CAG, it's a CGA not CAG. वर्तमान समय में हमारे कैग कौन है? वर्तमान समय में हमारे जो चौदहवें नंबर के कंट्रोलर ऑडिटर जनरल जो हैं वो हैं आपके गिरीश चंद्र मुर्मू। मुकेश शर्मा आईआईटी कानपुर के हो गए। Deepak Das is the right answer. Deepak Das जो हैं वो वर्तमान समय में ये वित्त मंत्रालय के अधीन काम करते हैं, मतलब कि सरकार का जो भी लेखा जोखा होगा वो आप ये कह सकते हैं कि सरकार के सीए होते हैं। तो सीजीए अलग है, सीएजी अलग है। कैग जो है ये आर्टिकल नंबर 148 में बताया गया। कैग जो है वो आर्टिकल नंबर 148 में बताया गया है, जबकि आपका ये जो सीजीए है ये एक पद है, है ना, ये एक अधिकारी का पद है। तो ये कार्यभार संभालने वाले वो कौन से अधिकारी हैं? 25वें अधिकारी। ठीक है, तो कौन हो गया? दीपक दास, लेखा महानियंत्रक। आगे चलते हैं, आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत, थोड़ा सा गड़बड़ है, आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत देश में कितने करोड़ परिवारों को शामिल कर लिया गया है? आयुष्मान भारत योजना जिसे पीएमजेएवाई प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसे विश्व की सबसे बड़ी बीमा योजना भी कहा जाता है और इसे मोदी केयर योजना के नाम से भी जाना जाता है। क्या आप जानते हैं कि इसकी शुरुआत कहां से हुई थी? इसकी शुरुआत 2018 में की गई थी रांची से। कहां से की गई थी? रांची से। अब रांची कहां है ये हमसे ना पूछना। तो 10 करोड़ परिवार जो हैं वो इसमें शामिल कर लिए गए हैं और ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। 5 लाख रुपए तक का कैशलेस बीमा मिलता है। प्रश्न दो बन सकते हैं, कितने परिवार शामिल हो गए? 10 करोड़। कौन सी योजना है? पीएमजेएवाई यानी कि प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, ठीक है, मोदी केयर योजना के नाम से भी जानते हैं। 2018 रांची से इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है। 10 करोड़ परिवार और 50 करोड़ लोगों को सीधा फायदा इसका पहुंचाया गया है। तो अब 10 करोड़ परिवार इसमें शामिल हो गए। आपसे यही याद रखना है कि मोदी केयर योजना या प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना जो है ये कहां से शुरू हुई थी? रांची, 2018, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छे। झारखंड की कैपिटल है रांची। अरे तुम लोग बहुत होशियार हो। ये बताओ, ये बताओ कहां है रांची, किधर है रांची? ढूंढ के लाओ रांची को। देखिए, जब भी आपका पढ़ाई में मन ना लगे या कभी-कभी ऐसा होता है कि आप पढ़ नहीं पा रहे होते हैं बहुत कोशिशों के बाद, तो मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। कहानी सुनोगे? अभी सुनोगे, बाद में सुनोगे? तो टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारतीय शटलर पीवी सिंधु ने महिला एकल के मैच में कौन सा पदक जीता है? इस बार कौन से पदक से उन्हें संतोष करना पड़ा? उन्हें ब्रॉन्ज मेडल से संतोष करना पड़ा है पीवी सिंधु को टोक्यो ओलंपिक में।
तो उन्होंने किसको हराया था? चीन की बिंगी जियाओ को हराया था। बढ़िया किया, कांस्य पदक जीता है। और अभी हम बता देंगे कि टोटल कितने पदक हैं, वो भी आगे आ ही जाएंगे। आप देख रहे हैं ना, मतलब ये डेली न्यूज़ वाइज कलेक्ट की गई है, मतलब डेली जो जो न्यूज़ इंपॉर्टेंट थी उसको लेकर के इसको किया गया है। थोड़ा सा और शेयर कर देंगे तो आज मज़ा ही आ जाने वाला है, मुझे ऐसा लग रहा है। काफ़ी सारे लोगों को इसके बारे में जानकारी थी। Bronze is the right answer. सुनाइए, ठीक है, थोड़ी देर में सुनाते हैं, अभी माहौल बना नहीं है, अभी थोड़े और लोग आ जाएंगे तब सुनाएंगे। म्यांमार में नवगठित कार्यवाहक सरकार में प्रधानमंत्री कौन बने हैं? म्यांमार में तख्ता पलट हुआ था, या कहें सैन्य तख्ता पलट हुआ था तो गलत नहीं होगा। म्यांमार के जो सेना प्रमुख थे उन्होंने कहा हटो हम आएंगे, आंग सान सू की को हटा दिया और मिन आंग हालिंग ने खुद को प्रधानमंत्री घोषित कर दिया था। थोड़ा सा बात कर लेते हैं अब्दुल्ला शाहिद। अब्दुल्ला शाहिद जो है ये मालदीव से हैं। कहाँ से हैं? मालदीव के विदेश मंत्री हैं। वर्तमान समय में यूएनजीए के प्रेसिडेंट बने हैं, यानी कि यूएनजीए संयुक्त राष्ट्र महासभा के प्रेसिडेंट हैं अब्दुल्ला शाहिद। ठीक है, नजीब मिकाती लेबनान के हैं। नजीब मिकाती जो हैं वो लेबनान के पीएम हैं, अभी हाल ही में बने हैं। लेबनान के आ, क्या नाम है, लेबनान की राजधानी क्या है? बेरूत। शेर बहादुर देवदा नेपाल के नए प्रधानमंत्री बने हैं, नेपाल पीएम बने हैं। तो सही आंसर हो जाएगा मिन आंग हालिंग। मिन आंग हालिंग ने म्यांमार में जो है तख्ता पलट कर लिया था। अच्छा, म्यांमार की राजधानी क्या है बता सकते हैं? उन्होंने ये भी कहा है कि 2023 तक चुनाव कराएंगे। हमें लग रहा बेवकूफ बनाने कराएंगे रहेंगे नहीं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अक्षय वर्मा कह रहे हैं सर अपने हाथ से मत लिखा करो, इतना बेइज्जती मत करो यार, <laughs> इतना बेइज्जती मत करो। कह रहा अपने हाथ से मत लिखा करो, तुम्हारी राइटिंग जो समझ में नहीं आती। प्रश्न का उत्तर करें। म्यांमार की राजधानी न्यापिटा। मुद्रा भी बता दो, मुद्रा की मुद्रा की बता दो। हाँ, Naypyidaw is the right answer, very good. हाँ, शेर बोला तो शेर बहादुर देउबा जो है वो नेपाल के प्रधानमंत्री हैं। इसका आंसर है बदना, वंदना कटारिया। वंदना कटारिया ने ओलंपिक में हैट्रिक बना दी थी, छा गई थी, उत्तराखंड की रहने वाली हैं। अभी एक और न्यूज इनसे जुड़ी हुई आएगी। हाल ही में प्रधानमंत्री ने डिजिटल पेमेंट सोल्यूशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ई रूपी को लॉन्च किया। ये किसके द्वारा डेवलप किया गया है? ई रूपी आप समझ लीजिए कि भारत का क्रिप्टो करेंसी की ओर बढ़ने का एक कदम है। ई रूपी के जरिए आप किसी को मतलब भेजेंगे और कुछ ऐसे मर्चेंट होंगे जो ई रूपी को एक्सेप्ट करेंगे। मतलब आप समझ लीजिए आपको कुछ पॉइंट्स मिल गए, दस पॉइंट्स मिल गए, तो आप दस रुपए की कोई चीज़ वहाँ से खरीद सकेंगे किसी स्टोर से। तो फिलहाल इसको डेवलप किया है National Payment Corporation of India ने। National Payment Corporation of India के वर्तमान समय में आपके चेयरमैन कौन है? विश्व मोहन महापात्रा।
कहीं का भी चेयरमैन पूछ रहे हैं यार ये लोग अपनी, हमें भी, हम भी चाहते हैं कि आपको डायरेक्ट आंसर बता दें, खत्म कर दें, आपको बोरियत ना महसूस हो, लेकिन मजबूरी है, बताना पड़ेगा। चेयरमैन कौन है? विश्व मोहन महापात्रा। सीईओ और एमडी, सीईओ और एमडी कौन है? Dilip Asbe, Dilip Asbe. National payment corporation of India ने जारी किया है ई रूपी, एक डिजिटल पेमेंट का मोड रहेगा जिसमें आप कैशलेस ट्रांसफर कर पाओगे, ठीक है, याद रखिएगा। अगली जानकारी की तरफ, इंद्र 2021 ये किन दो सेनाओं के बीच में होता है? हाँ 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 बिल्कुल ऐसा ही है कि ये एक तरह का टोकन रहेगा, आप मतलब पर्टिकुलर आदमी को ही दोगे और वो जिसके नाम पर होगा उसी को ये पैसा वगैरह मिल जाएगा। मतलब एक तरह का ये कैशलेस भुगतान का प्रणाली है। और जिस दिन मैंने ये पढ़ाया था बहुत डिटेल में बताया भी था। भारत और किस देश की नौसेनाओं को 28 से 29 जुलाई, ये monthly current affairs को आप रिवीजन की तरीके लिया करिए कि आपने जो महीने भर पढ़ा है उसका रिवीजन आप यहाँ पे कर रहे हैं और उसमें से जो इंपॉर्टेंट जानकारी है वो आपको यहाँ पर पकड़नी है। चलिए बताइए फटाफट। तो इंद्र 2021 जो है ये इंडिया और रशिया के बीच में होता है, दुनिया जानती है, मतलब आप नहीं जानते तो जान लो। तो भारतीय और रूसी सेनाओं ने उन 28 और 29 जुलाई को बाल्टिक सागर में इंद्र नेवी 2021 का आयोजन किया। ये 12वां संस्करण था। एडिशन जरूर याद रखें, अगर आप कहीं नोट्स बना रहे हैं तो वहां पर लिख लीजिएगा इंद्र नेवी 12वां संस्करण है, भारत और रशिया के बीच में होता है। आर्मेनिया के प्रधानमंत्री के रूप में फिर से किसे नियुक्त किया गया है? आप तस्वीर देख सकते हैं, इनका नाम क्या है? आर्मेनिया के नए प्रधानमंत्री हैं, इनका नाम देखने की कोशिश करिए। हम्म, हम्म। नहीं नहीं कोई नहीं, कोई नहीं है, मैं मजाक कर रहा था, कोई नहीं, मैं मजाक कर रहा था दोस्त। हम्म। करण तोमर कह रहे हैं सर रशिया की कैपिटल मॉस्को है, करेंसी रूबल है। बिल्कुल, व्लादिमीर पुतिन भी बता देते। हम्म, रशिया इंडिया। ये जो तस्वीर आप पहचान पा रहे हैं, इनका नाम है निकोल पशनियान। इनका नाम क्या है? निकोल पशनियान। कहाँ के प्रधानमंत्री हैं? आर्मेनिया। आर्मेनिया की राजधानी क्या है? येरेवन। आर्मेनिया की राजधानी क्या है? येरेवन। आर्मेनिया की राजधानी याद रखिएगा येरेवन। मुद्रा क्या चलती है? अगर हम आर्मेनिया की करेंसी की बात करें तो आर्मेनिया की, यार राइटिंग जो है वो मेरी ठीक है, पता नहीं इसमें बनती क्यों नहीं है, थोड़ा थोड़ा काम चला लो यार, है ना। जोवेनल मॉइस जानते हो, हैती के प्रेसिडेंट थे, गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। उसके बाद एरियल हेनरी जो हैं वो हैती के नए पीएम बनाए गए। प्रेसिडेंट की हत्या हुई थी लेकिन बनाया पीएम गया है, याद रखिएगा, Ariel Henry. Najib Mikati, Najib Mikati ये लेबनान के हैं, अभी हम लोगों ने चर्चा कर लिया। लेबनान की राजधानी बेरूत है, है ना। और गुइडो बेलिडो ये पेरू के हैं, ये पेरू के नए राष्ट्रपति बनाए गए, पेरू के। ये कहां पर बनाए गए? पेरू के राष्ट्रपति बनाए गए हैं, ठीक है। हाँ, तो याद रखना जोवेनल मॉइस ये ये चर्चा में रहेगा क्योंकि ये जो देश है ये काफी चर्चा में, अभी वहां पे भूकंप भी आ गया था और उसके बाद यहाँ पे एरियल हेनरी, तो ये चर्चा में है देश। मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि हैरी हैती की आपसे राजधानी पूछ सकते हैं, क्या है राजधानी? पोर्ट au Prince. हैती की राजधानी क्या है? पोर्ट au Prince. ये देश चर्चा में है बम्पर तरीके से, बहुत बड़ा भूकंप आया था अभी यहाँ पर, मतलब इस देश की स्थिति जो है वो काफी गड़बड़ चल रही है हैती की। हैती कहां पर है? अफ्रीका में है कि अमेरिका में है?
किस महाद्वीप में है हैती? छोटी छोटी चीजें होती हैं जो हम ध्यान नहीं देते हैं, आपको ध्यान देना चाहिए। हैती कहाँ है, अमेरिका में है कि अफ्रीका में? ये सेंट्रल अमेरिका का एक कंट्री है। कहाँ का कंट्री है? सेंट्रल अमेरिका का। नाम सुनने में ऐसा लगता है जैसे ये वहां का हो, अफ्रीका का, अफ्रीका का नहीं, ठीक है। पोर्ट ऑ प्रिंस। नमस्ते बेटा। किस वरिष्ठ राजनयिक को नाउरू में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? इनकी तस्वीर मेरे पास है, अगर आप इन्हें पहचान पा रहे हैं तो पहचान लीजिए। नाउरू कहाँ है? ऑस्ट्रेलिया देखा है आपने, मतलब मैप में तो देखा ही होगा। ऑस्ट्रेलिया के ठीक ऊपर आप थोड़ा सा जाएंगे तो एक आइलैंड कंट्री है नाउरू। वहां पर मनप्रीत बोहरा जो कि ऑस्ट्रेलिया के राजनयिक हैं, उनको कहा गया बेटा तुम नाउरू भी देखो, तो कहे हम देख लेंगे, तुम टेंशन ना लो। राहुल श्रीवास्तव की अगर हम लोग बात करें तो राहुल श्रीवास्तव रोमानिया में है, भारत के राजदूत। भारत के राजदूत आपको जरूर पता होने चाहिए, खासकर जो नए अपॉइंटमेंट किए गए हैं। मन शंभू एस कुमारन की अगर हम लोग बात करें तो ये फिलीपींस में है। ये कहां पर है? फिलीपींस में है। और संजय कुमार पांडा की अगर हम लोग बात करें तो ये टर्की भेजे गए हैं। टर्की की राजधानी अंकारा, फिलीपींस की राजधानी मनीला, रोमानिया की राजधानी बता पाएंगे? बुडापेस्ट। रोमानिया की राजधानी बुडापेस्ट। मनप्रीत वोरा को नारू का नया आपको भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नारू भेजा गया है। ये थोड़ा सा एक लिस्ट है जिसमें आप देख सकते हैं, यहाँ पे नारू दिखाई दे रहा है। देखो ऑस्ट्रेलिया से ऊपर जाओगे तो ये छोटा सा एक द्वीपीय कंट्री है नारू। अरे 21 किलोमीटर स्क्वायर एरिया है, अरे बाप रे। राजधानी है यारेन, राजधानी क्या है? यारेन। लियोनाल एंगिमा जो है और ऑस्ट्रेलियन डॉलर जो है मुद्रा चलती है प्रेसिडेंट। ये मैंने अभी जो पिछले साल के दौरान जितने भी आपके हुए हैं ऑलमोस्ट इंपॉर्टेंट सारे यहाँ पर हैं। कम से कम पड़ोसी देशों के जरूर याद रख लें, जैसे श्रीलंका के गोपाल बागले हैं, नेपाल के विनय मोहन क्वात्रा हैं, बांग्लादेश में विक्रम दोराई स्वामी हैं। तो पड़ोसी देशों में जो जो उच्चायुक्त हैं वो आप जरूर याद रखें। यही आएगा पेपर में, डायरेक्ट यही आएगा। इस क्रिकेटर को पहचानिए। जुलाई का जलजला करा चुका हूं अक्षय। जुलाई का जलजला जो है वो छह महीने वाला जो current affairs कराया था उसमें सबसे पहले जुलाई ही कराया था, आप उसको वहां से देख लो, है ना। छह महीने का current affairs अभी कराया है पिछले महीने, उसको वहां से कराया। आज मुझे लग रहा है कि आज हम लोग 200 इस चैनल पर कर लेंगे। आ, नेपाल के किस क्रिकेटर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है? तो ये इनका नाम था पारस खड़का। अब देखिए प्रश्न कैसे बनेगा, या तो ऐसा बनेगा जैसा लिखा हुआ है, या तो ऐसा बनेगा कि पारस खड़का किस देश के क्रिकेटर हैं जिन्होंने अभी हाल ही में संन्यास लिया, नेपाल के। नेपाल की राजधानी काठमांडू। किस देश के सहरोज कासिफ केटू पर चढ़ने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के पर्वतारोही बने? केटू दुनिया की शायद दूसरी सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है। कुछ लोग इसे पाकिस्तान में मानते हैं, लेकिन मैं इसे भारत में मानता हूं, मैं जबरदस्ती मानता हूं कि भारत में है। तो ये तस्वीर आप देख सकते हैं। तो ये जो सहरोज कासिफ हैं ये पाकिस्तान के रहने वाले हैं और इन्होंने केटू पर चढ़ाई करके दुनिया के सबसे छोटे यानी कम उम्र के पर्वतारोही होने का खिताब हासिल किया है। 19 साल की उम्र में ये वहां चढ़ गए और बगैर ऑक्सीजन के चढ़ गए। अब 19 साल की उम्र ही ऐसी होती है कि ऑक्सीजन इतना भरा होता है शरीर में कि ऑक्सीजन की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अब हमारी उम्र में आदमी चढ़ेगा तो फिर में टेढ़ा ही हो जाएगा। इससे पहले साजिद सदपारा 20 साल की उम्र में केटू पर चढ़ने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति थे। केटू की जो हाइट है वो है 8611 मीटर। लियोनेल लेसेडली लियोनेल लीनो लेसेडली, लियोनेल सेडली या लीनो लीनो लेसेडली केटू पर चढ़ने वाले पहले व्यक्ति थे, याद रखिएगा। जो जो लेट हो गए भाई वो लेट ना हुआ करो, है ना। अच्छा ये देखो भाई, यहाँ पर जो आप देख रहे हैं वो है प्रियंका चोपड़ा। इनको अभी हाल ही में बल्गेरी, ये बहुत ही महंगा ब्रांड है यार। एक बार मैं इसका परफ्यूम खरीदने गया था और यकीन मानिए मैं आज तक इसका परफ्यूम खरीदने का सोच भी नहीं सकता हूँ, मतलब सोचता ही नहीं हूँ कि इसका परफ्यूम मुझे खरीदना है। तो वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर एकदम आउट है, क्वेश्चन पेपर लीक हो गया है। प्रियंका चोपड़ा जो है इस लीक पेपर में आंसर आ गया है, ठीक है, बढ़िया बढ़िया। तो बल्गेरी की ब्रांड एम्बेसडर बनाई गई है। इसके अलावा आप जैसे कि जानते हैं कि टेनिस में बड़े सारे टूर्नामेंट होते हैं, विंबलडन होता है, आपका फ्रेंच ओपन होता है, यूएस ओपन होता है, लेकिन टोक्यो ओलंपिक में भी आपका टेनिस खेला गया और वहां पर अलेक्जेंडर जेरेव ने पुरुष एकल टेनिस में स्वर्ण पदक जीता। अलेक्जेंडर जेरेव ने पुरुष एकल श्रेणी में स्वर्ण पदक जीता है। वह किस देश से संबंधित है? बहुत ही प्यारा सा प्रश्न है, मैं जान चाहूंगा कि आप इसका उत्तर करें। अलेक्जेंडर जेरेव, और इसी में एक घटना हुई थी, क्या नाम है उसका, अरे वो कौन है यार सर्बिया का, नोवाक जोकोविच, उसने अपना रैकेट तोड़ दिया था, मतलब हार गया था, उसने गुस्सा था, मार रैकेट तोड़ दिया, तट नहीं खेल पाया। आप तो रैकेट पे गुस्सा क्यों उतार रहे हो यार। अलेक्जेंडर जेरेव जो है ये जर्मनी के हैं, ये कहाँ के हैं? जर्मनी के हैं, जिन्होंने यहाँ पर ये खिताब जीता था। तो जर्मनी के अलेक्जेंडर जेरेव ने टोक्यो ओलंपिक में पुरुष एकल का स्वर्ण पदक जीता है और एकल ओलंपिक स्वर्ण पदक जीतने वाले वो पहले जर्मन व्यक्ति बने हैं। दो अगस्त को जारी 2021 फॉर्च्यून ग्लोबल 500 सूची में कितनी भारतीय कंपनियां शामिल हैं? देखिए, एक हुरून ग्लोबल 500 जारी होती है, एक फॉर्च्यून ग्लोबल 500 जारी होती है। ये उन कंपनियों की सूची होती है जो विश्व में सर्वाधिक पूंजीकरण रखते हैं। तो फिलहाल भारत की कितनी कंपनियां जो हैं वो इसमें शामिल की गई हैं, आपको ये बताना है। कितनी कंपनियां यहां पर शामिल की गई हैं ये बताना है आपको। सेवन, वेरी गुड, सेवन कंपनियां यहां पर शामिल की गई हैं, जिसमें रिलायंस इंडस्ट्रीज जो है वो फॉर्च्यून ग्लोबल में टॉप पर आई है। फॉर्च्यून ग्लोबल में टॉप पर रहने वाली जो कंपनी है उसमें है रिलायंस इंडस्ट्री भारत की तरफ से, जिसको 155वां स्थान मिला है। फिर भारतीय स्टेट बैंक है जिसको 205वां स्थान मिला है। इंडियन ऑयल है 212 मिला है। आपको सारी कंपनियों को याद नहीं रखने की जरूरत है, केवल रिलायंस का याद रखिए कि 155 पर है। और इस सूची में वॉलमार्ट जो है वो पहले नंबर पर है, वॉलमार्ट जो है वो पहले नंबर पर है। थोड़ी देर में अभी हुरून ग्लोबल भी आपके सामने आ जाएगा, तो आपको परेशान नहीं होना। अभी क्या करो, आप जब भी monthly current affairs करो तो सिंपल फोकस उसी क्वेश्चन पे रखो जो क्वेश्चन आपको पढ़ाया जा रहा है। आप बहुत ज्यादा चीजें याद करने की कोशिश मत करो, एक्चुअल में एक सेटअप होगा आपके दिमाग में, वो आपको बहुत फायदा पहुंचाएगा। एक होता है इन्वायरमेंट, अगर आपके आसपास इन्वायरमेंट बन जाए ना पढ़ाई का, तो पढ़ना आपको बहुत आसान हो जाता है। कहानी कुछ इस तरीके की है कि एक क्वेश्चन और ले लेंगे, फिर उसके बाद कहानी सुनाते हैं आपको। वॉलमार्ट, स्टेट ग्रिड, अमेजन तीसरे नंबर पर चल रहा है, एप्पल छठे नंबर पर है, जबकि हुरून ग्लोबल में आप देखेंगे कि एप्पल पहले नंबर पर आ गया, एप्पल जो है वो छठे नंबर पर है। जी जी, लवलीना बोरगोहन टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीता है, वह किस खेल से संबंधित है? फटाफट बताइए। लवलीना बोरगोहन टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीता है, वो किस खेल से संबंधित है? अभी हाल ही में इनको वहां पर ब्रांड एम्बेसडर भी नियुक्त किया गया स्पोर्ट का। कस के शेयर करो दोस्तों। बॉक्सिंग यार एग्जाम छोड़ दिया मैंने। लवलीना बोरगोहन जो है वो असम से हैं और असम में अभी हाल ही में जो मुख्यमंत्री हैं हिमंत बिस्वा शर्मा ने इनको वहां पर स्पोर्ट्स का ब्रांड एम्बेसडर भी नियुक्त किया है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की पहल के लिए चार स्कॉच पुरस्कार जीते हैं? स्कॉच पुरस्कार जो है वो समाज में परिवर्तन लाने के लिए जो बढ़िया काम करते हैं इनको दिया जाने वाला सबसे सबसे बड़ा प्राइवेट एनजीओ द्वारा दिया जाने वाला पुरस्कार है। ये स्कॉच मुख्यमंत्री पुरस्कार भी देते हैं, स्कॉच गवर्नमेंट पुरस्कार भी देते हैं। तो हाल फिलहाल गवर्नमेंट की रैंकिंग को डिसाइड करते हैं। तो ये है वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल को चार स्कॉच पुरस्कार जो है वो अभी हाल ही में प्राप्त हुए। बंगाल सरकार को एक बार फिर चार स्कॉच पुरस्कार मिले हैं। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की पहल से जुड़े हुए रैंकिंग में उन्हें एक प्लेटिनम मिला है, एक गोल्ड मिला है और एक गोल्ड मिला है, दो सिल्वर अवार्ड मिले हैं। आपको याद रखना होगा शिल्प साथी, शिल्प साथी एक सिंगल विंडो सिस्टम है जो वेस्ट बंगाल में चलाया जा रहा है। शिल्प साथी का याद रखिएगा। इसके जरिए जो बुनकर वगैरह हैं या जो हस्तशिल्प कारीगर हैं उनको यहाँ पर सहायता प्रदान की जा रही है। इसकी वजह से इसको प्लेटिनम अवार्ड दिया गया था। तो गोल्ड इस और एक प्लेटिनम, एक गोल्ड और दो सिल्वर अवार्ड जीतने वाली सरकार कौन सी रही? बंगाल सरकार रही। दिल्ली के मुख्यमंत्री ने दिल्ली को नंबर वन शहर बनाने के लक्ष्य के साथ किस पहल की शुरुआत की है, बताइए, याद रखिएगा। तो दिल्ली 47, दिल्ली दिल्ली 2047 जो रहेगा, इसमें मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने क्या काम किया है कि विभिन्न क्षेत्रों में दीर्घकालिक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए दिल्ली को एक एक ऐसी सिटी के रूप में डेवलप करना जिसने सारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल फॉलो किए हों। उसके लिए कई लोगों से राय मशवरा लेने के लिए उन्होंने एक विजन डॉक्यूमेंट जारी किया है जिसका नाम है Delhi at the rate two zero four seven. हाल ही में किस राज्य सरकार ने निराश्रित बच्चों के लिए जो कोविड 19 की वजह से निराश्रित हो गए हैं, जिनके पास घर नहीं बचा है या माँ बाप नहीं रहे हैं, उनके लिए एक मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना शुरू की है। देखिए, मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना उत्तराखंड की है। अगर सिर्फ वात्सल्य योजना कहा जाए तो ये आपकी महाराष्ट्र की है। कंफ्यूज ना हो, ये बात ध्यान से समझें। अगर मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना पूछा जाए तो ये उत्तराखंड की है। और अभी हाल ही में आपको पता होगा कि उत्तराखंड की राज्यपाल जो थी बेबी रानी मौर्य, उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। अब नए राज्यपाल कौन बनाए गए हैं? गुरमीत सिंह जो है वो नए राज्यपाल बनाए गए हैं उत्तराखंड के। गुरमीत सिंह जो है वो नए राज्यपाल बनाए गए हैं उत्तराखंड के। इसको याद रखिएगा, कौन बनाए गए हैं? उत्तराखंड के। यार कमेंट रुक गए तुम लोगों के भाई। यार देखो, अरे दादा रे दादा, 366 लाइक है, यानी इतना बच्चा यहां पे होता तो यानी हो जाता काम हमारा। क्या कर रहे हो तुम लोग, ध्यान रहेंगे ना। मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना उत्तराखंड, अगर केवल वात्सल्य योजना कहा जाए तो महाराष्ट्र। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर धामी ने मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना लॉन्च की है, तीन हजार रुपए दिए जा रहे हैं। ऐसी ही एक योजना उत्तर प्रदेश सरकार ने भी शुरू की है। जो कोविड नाइन्टीन के दौरान बच्चे अनाथ हुए हैं उनके लिए एक योजना उत्तर प्रदेश सरकार ने भी शुरू की है। नाम बता दो केवल, चार हजार रुपए मिलते हैं। हमने नाम बताने के चार हजार रुपए नहीं मिलते, मतलब उन बच्चों को असिस्टेंट दिया जा रहा है चार हजार रुपए का। रवि दहिया ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में फ्री स्टाइल कुश्ती में सत्तावन किलोग्राम वर्ग में कौन सा पदक जीता है? दो चीजें पूछी जा सकती हैं, किस किलोग्राम वर्ग में है, कौन सा पदक जीता है, दोनों ही यहां पर है। सिल्वर मेडल, इन्होंने सिल्वर मेडल हमें जिताया था। इसके अलावा जो सिल्वर मेडल हमें जिताया था वो मीराबाई चानू ने जितवाया था, ठीक है, याद रखेंगे। उत्तर प्रदेश की जो है योजना वो है आपकी महाराष्ट्र काला घोड़ा, my family my responsibilities, correct, very good. और बताओ, और बताओ। हम्म, हम्म, ये this is from Realme, तुम लोगों को यही सब जानना होता है। ये गाड़ी के कौन से कंपनी की है, ये कौन सी कंपनी की है, ये रियलमी का है। सैमसंग सैमसंग बहुत महंगा था यार, पच्चीस पच्चीस हजार का था। रवि दहिया ने टोक्यो ओलंपिक में सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में रजत पदक जीत लिया है। वे फाइनल में जविल उगेव से चार सात से हार गए थे, ठीक है। हाँ जी, स्टोरी सुना दो, स्टोरी सुना दो, स्टोरी सुना दो, भाग जाओगे तुम लोग। भारत की पुरुष हॉकी टीम ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में कौन सा पदक जीता है? भारतीय हॉकी टीम ने वहां पर ब्रॉन्ज मेडल भी जीता है। देखिए ये जो कहानी है ये आपने पहले भी सुनी होगी, बट हो सकता है कि मेरे मुंह से सुने तो आप, मैंने भी कहीं से सुनी थी। ये कहानी महाभारत के समय की है। महाभारत में जब युद्ध होता है, मतलब बहुत बड़ी सेना थी, कहा जाता है कि महाभारत का युद्ध जो है उसमें एक करोड़ लोग मारे गए थे। एक करोड़ लोग मतलब समझो कि उस जमाने, सस्ते के जमाने में एक करोड़ लोगों का मारा जाना। पूरे महाभारत के दौरान एक क्षण ऐसा आता है जो मुझे हमेशा मोटिवेट करता है, और उसमें आप देखेंगे कि अपने लालच की भी पराकाष्ठा आप देखेंगे, वीरता की भी पराकाष्ठा आप देखेंगे, इवन आप निर्लज्जता की भी पराकाष्ठा आप देखेंगे, धूर्तता की भी आप पराकाष्ठा देखेंगे। एक क्षण ऐसा आता है जब अभिमन्यु का वध किया जाता है। अभिमन्यु मात्र 16 साल की उम्र में थे जब उनकी, मतलब उनको मार दिया गया था, जैसा कि महाभारत में लिखा हुआ है। बात उसी समय की है और ये कहानी भी वहीं से प्रेरित है। होता यह है कि जैसा कि आप सभी को पता है कि कौरव जो हैं वो चक्रव्यूह की रचना करते हैं और बड़े-बड़े महारथी जो होते हैं वो उस चक्रव्यूह में अभिमन्यु, मतलब ये उनका मेन प्लान ये होता है कि किसी तरीके से पांडवों को ज़्यादा से ज़्यादा क्षति पहुंचाई जाए।
और इस वजह से उन्होंने प्लान इस तरह से किया होता है कि पा, पांडवों में अर्जुन के अलावा चक्रव्यूह को भेदना और कोई नहीं जानता था। तो ऐसा करते हैं कि अर्जुन को किसी और जगह से युद्ध की ललकार देते हैं। अर्जुन जब वहां पे बिजी होंगे तो हम लोग चक्रव्यूह की रचना करके पूरी पांडव सेना को समाप्त कर देंगे। प्लान उनका सक्सेसफुल भी होता है। अर्जुन दूर चले जाते हैं युद्ध लड़ते लड़ते और पांडवों की सेना में कोई नहीं होता जो उस चक्रव्यूह को भेद सके। ऐसे में एक 16 साल का लड़का जो भेदना तो जानता था लेकिन उसे बाहर निकलना नहीं जानता था, चक्रव्यूह में जाना तो जानता था लेकिन उसे बाहर निकलना नहीं जानता था, वो तैयारी करता है। और वो अपने पिता के समान, अर्जुन का पुत्र है अभिमन्यु, वो अपने पिता के समान बहुत ही पराक्रमी होता है। वो जब तीर चलाता था तो मतलब उसके बराबर कोई धनुर्धर नहीं होते, इस वजह से वो चक्रव्यूह में ज्यादा अंदर तेजी से प्रवेश करता है, बाकी के योद्धा बाहर रुक जाते हैं और अंदर प्रवेश नहीं कर पाते। अभिमन्यु का वध किया जाता है, कहा जाता है कि उसे नियत्ता मारा गया था। और उसके बाद उसमें एक घटना और घटती है कि जब अभिमन्यु को वध हो जाता है, अभिमन्यु ईश्वर लोक चले जाते हैं, वहां पर जब उनका पार्थिव शरीर पड़ा हुआ है, उन्हीं में से एक होते हैं जयद्रथ। जयद्रथ जो हैं वो एक बहुत ही बड़ा घिनौना काम करते हैं, धूर्तता की पराकाष्ठा को प्राप्त करते हैं और मरे हुए अभिमन्यु 16 साल के बालक को लातों से मारते हैं। जब अर्जुन वापस आते हैं संध्या काल में, उनको ये बात पता चलती है कि उनका बेटा नहीं रहा। उन्हें इस बात का इतना दुख नहीं होता कि उनका बेटा नहीं रहा, उन्हें इस बात का ज्यादा दुख होता है कि मेरे मरे हुए बेटे को किसी ने लातों से मारा है। यह बात सुनकर अर्जुन क्रोध से भर जाते हैं। अर्जुन क्रोध से भरने के बाद, मैं, मैं जिस जगह पहुंचाना चाहता हूं उस जगह पहुंचिएगा, लेकिन कहानी को थोड़ा सा मुझे सुनाना पड़ेगा, थोड़ा सा बोर मत होइएगा। अर्जुन जिस जगह अर्जुन इतना क्रोध से भर जाते हैं कि वो कहते हैं कि अगर कल शाम तक मैंने उस कमीने जयद्रथ को नहीं मारा तो मैं आग में अपने आप को होम कर लूंगा, मैं अपने आप को जला लूंगा। यह घोषणा होते ही कौरवों में खुशी की लहर दौड़ जाती है और पांडव सब निराश हो जाते हैं। कौरव इसलिए खुश हो जाते हैं कि केवल एक दिन अगर हम लोग जयद्रथ को बचा ले गए तो अर्जुन तो गया, और अर्जुन गया तो मतलब पांडव साफ। प्रण तो प्रण होता है। आप सोचिए कि कौन इतना बड़ा प्रण ले सकता है कि मैं मार के रहूंगा मेरे बेटे को उसने मारा है। अब अगले दिन युद्ध होता है, खूब घमासान युद्ध होता है। अर्जुन पूरी तरह से गुस्से में युद्ध कर रहे होते हैं, शाम होने लगती है, दोपहर हो जाती है, जयद्रथ कहीं नजर नहीं आता। जयद्रथ को कौरवों ने छुपा लिया होता है और बहुत दूर तक छुपा लिया होता है। अर्जुन को वो मिलता नहीं है। अर्जुन और श्री कृष्ण का रथ लगातार दौड़ता है जयद्रथ को पाने के लिए, लेकिन जयद्रथ मिलता नहीं है। धीरे धीरे शाम होने लगती है और सूर्यास्त का समय निकट आ जाता है। सूर्य एकदम अस्त होने की कगार पर पहुंचने वाला होता है। अब सब पांडव सेना श्री श्री कृष्ण की तरफ देखती है कि हे प्रभु अब तो बचा लो, नहीं अर्जुन गया तो मतलब हमारी सेना भी गई।
अर्जुन गया तो हमारी सेना भी गई। श्री कृष्ण अपनी लीला दिखाते हैं, वो बादलों को आदेश देते हैं कि जाओ सूरज को छुपा दो। वो जैसे ही सूरज को छुपाते हैं, अंधेरा जैसा फील होता है। कौरव सोचते हैं अरे वाह अब तो हो गया खत्म काम, गाली देना शुरू कर देते हैं अर्जुन को, अरे तुम गए बेटा, आप जाओ, होम हो जाओ तुम, काम खत्म, जयद्रथ को ना मार पाए तुम, और बेवकूफी कर देते हैं। कहानी सुनी होगी आपने, कहावत सुनी होगी, विनाश काले विपरीत बुद्धि, विनाश काले विपरीत बुद्धि, उनकी बुद्धि विपरीत हो जाती है और वो क्षण भर भी इंतजार नहीं करते हो, जयद्रथ उटक के सामने आ जाता है <laughs> और गाली देने लगा, अबे तुम हमको मारोगे, तुम हमको मारोगे, बस तुम हमको मारोगे। अब अर्जुन श्री कृष्ण की अर्जुन श्री कृष्ण की ओर देखते हैं, श्री कृष्ण अर्जुन की ओर देखते हैं। अर्जुन को लगता है कि वो युद्ध हार जाता है, अपना गांडीव जो उनका धनुष होता है उसको जमीन पर रख देते हैं और घुटनों के बल बैठ जाते हैं और पूरी तरह से सोचने लगते हैं कि अब मुझे किस तरीके से होम होना है। फिर अचानक से क्या होता है, श्री कृष्ण आदेश देते हैं बादलों को कि हट जाओ, सूरज को वापस निकल आने दो। अचानक से बादल हटते हैं और सूरज वापस आता है। अर्जुन एक बार पूछते हैं श्री कृष्ण से कि हे प्रभु ये क्या कर रहे थे, क्या कर दिया तुमने? अब जो मैं बता रहा हूं उसको ध्यान से सुनिएगा। श्री कृष्ण कहते हैं माहौल बना रहा था, तुम्हारा विनिंग मूवमेंट के लिए माहौल बना रहा था। आप कितनी भी परेशानी में घिरे हो, आप कितनी भी समस्याओं में घिरे हो, लेकिन अगर आपके आसपास का एनवायरनमेंट सही हो जाए, आपके आसपास का पर्यावरण बदल जाए, तो जीत आपकी निश्चित है। ये वहां पर हुआ। और फिर उन्होंने कहा अबे देखता क्या है, उठा गांडीव और मार जयद्रथ को। और अर्जुन एक बाण चलाता है और जयद्रथ का सर जो है वो अलग गिरता है जाके। यहां पर श्री कृष्ण ने भी एक संदेश दिया कि वो चाह वो भी शायद चाहते थे, क्योंकि वो ऐसा कहा जाता है कि अगर श्री कृष्ण चाह लेते तो अभिमन्यु नहीं मरता। तो श्री कृष्ण जानते थे, इसके पीछे भी बहुत कहानी है कि अभिमन्यु जो है वो चंद्र का पुत्र था, चंद्र अपने पुत्र से बहुत प्यार करते थे और वो चाहते थे, क्योंकि जितने भी देवता थे सभी के पुत्रों को महाभारत में एक रोल प्ले करने के लिए बुलाया गया था और चंद्र नहीं चाहते थे कि उनका पुत्र ज्यादा दिनों तक पृथ्वी पर रहे। तो उन्होंने कहा था कि मेरे जो पुत्र होंगे उसकी आयु केवल 16 साल रखे। इसको विधि के विधान को रचना बताते हैं लोग। अब बाकी का महाभारत में आप सुनिएगा कभी जी। और फिर होता है, शुरू होता है कृष्ण का वार। तो यही कहानी है और एग्जैक्टली यही है। मैं आपको महाभारत से बहुत कुछ सीख सकते हैं। महाभारत में ये कहानी ये बताती है कि अगर आपके पास माहौल आ जाए, अब अगर आप माहौल बना ले जाए अपने आसपास पढ़ाई का, तो आप पढ़ लेंगे। और अगर आपके आसपास पढ़ाई का माहौल ना हुआ, घर में कलह हो रही है, मारपीट हो रही है, या घर में कुछ समस्याएं आ रही हैं, आपके आसपास पढ़ाई का माहौल नहीं हो रहा, कोई नहीं पढ़ रहा, सब मस्ती में डीजे में डांस कर रहे हैं। आपने देखा शादी में आपसे डांस क्यों हो जाता है? क्योंकि माहौल होता है। अब ऐसे चाहे जितना मटकने की कोशिश करें नहीं मटक पाएंगे, लेकिन शादी में चार चार घंटा मटक लेते हैं। मटक लेते हैं कि नहीं मटक लेते हैं? चलिए माफी चाहूंगा, थोड़ा सा समय ज्यादा ले लिया मैंने कहानी में। मैं सोचा दो मिनट में निकल आऊंगा, लेकिन तीन चार मिनट लग गए इसमें। तो फिलहाल भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने क्या जीता था? यहां पर आपका ब्रॉन्ज मेडल जीता था।
और जर्मनी पर 5-4 की जीत के साथ यह हासिल हुआ था। इसको याद रखिएगा, हराया किसको था? जर्मनी को हराया था। ठीक है जी, बिल्कुल। श्री कृष्ण की जय, बोलो राधे राधे, वृंदावन बिहारी लाल की जय। एक नई पुस्तक Balakot air strike how India avenged Pulwama किसके द्वारा लिखी गई है? फटाफट बताइए, फटाफट बताइए। मजा आया? ऐसे ही बहुत सारी कहानियां। अभिमन्यु को अगर आप ढंग से पढ़ेंगे ना, इतना विशाल चरित्र है उस बालक का, 16 साल के बालक का, कि आप उससे इतना कुछ सीख सकते हो, उससे डिटर्मिनेशन सीख सकते हो, उसके आप संवाद पढ़िए। जब भी आपको कभी मौका मिले किसी अच्छे आदमी से उसके संवाद सुनने का मौका मिले, तब आप देखेंगे उसका रग रग में जो चरित्र छुपा हुआ है, उसका जो पर्सनालिटी छिपी हुई है, वो जल्दी जल्दी पूरे महाभारत में किसी में भी आपको नहीं मिलेगी। उस बालक के अंदर लेश मात्र भय नहीं था, वो भिड़ गया था अकेले। क्यों? उसको पता था कि वो क्या करने जा रहा है। वही कुछ होना चाहिए। एक बार शेयर कराइए। तो बालाकोट एयर स्ट्राइक जो है ये पुस्तक लिखी गई है मनन भट्ट द्वारा, याद रखेंगे, गरुड़ प्रकाशन द्वारा प्रकाशित है बालाकोट एयर स्ट्राइक, और ये पुस्तक लिखी गई है मनन भट्ट द्वारा। 2019 में जो पुलवामा आतंकघाती आत्मघाती हमला हुआ था उसको लेकर के, और फिर उसके बाद बालाकोट एयर स्ट्राइक हुई थी, उसके ऊपर यह पुस्तक लिखी गई है। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने कहां पर दुनिया की सबसे ऊंची सड़क का निर्माण किया है? दुनिया की सबसे ऊंची सड़क सबसे ऊंची जगह पर बनेगी, और दुनिया का सबसे ऊंचा जो पॉइंट है वो लद्दाख में आपको देखने को मिलता है। तो लद्दाख में 11,300 मीटर ऊंची सड़क बनाई गई है। अच्छा, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के अभी हाल ही में डायरेक्टर जनरल बदल गए। पहले लेफ्टिनेंट जनरल हरपाल सिंह हुआ करते थे, अब बदलकर कौन हो गए? लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी। अब कौन हो गए? लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी। ठीक है भाई, जाओ नहीं आज पढ़ के जाओ। देखो तुमने कभी मैं कहानी सुना रहा था तो आराम से ये बढ़ गया था मामला, अब गिर रहे हो। देखो तुम खुद ही नहीं पढ़ना चाहते हो तो हम लोग क्या करें। 19,300 फीट की ऊंचाई पर उमलिंगला के पास दुनिया की सबसे ऊंची सड़क के तौर पर इसे जाना जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये वाला प्रश्न करिए, फटाफट करिए। लद्दाख में इग्नाइटेड माइंड प्रोजेक्ट ये सब बहुत अच्छे से चल रहा है, बिल्कुल सही बोल रहे हैं आप लोग। फटाफट शेयर कराएं एक बार। हाँ, वैशाली हिवासे जो है वो बॉर्डर रोड बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन की पहली महिला कमांडे, कमांडिंग ऑफिसर बनाई गई है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस बार स्वतंत्रता दिवस के मौके पर अतिथि के रूप में किसे आमंत्रित किया है? इंडियन ओलंपिक टीम को उन्होंने वहां पर आमंत्रित किया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस बार स्वतंत्रता दिवस के, क्या हो गया ये, कौन सा राज्य ऐसा है जो भूकंप अलर्ट ऐप लॉन्च करने वाला देश का प्रथम राज्य बन गया?
भूकंप अलर्ट ऐप जो है वो उत्तराखंड सरकार ने लॉन्च किया है और इस तरीके से इनके पास अपना एक ऐप हो गया है जो भूकंप के बारे में आपको चेतावनी देगा और इसे आईआईटी रुड़की के सहयोग से बनाया गया है। उत्तराखंड के नए गवर्नर बन गए हैं गुरमीत सिंह, याद रखेंगे। ये क्या हो रहा है यार, आगे पीछे क्यों जा रहा है ये? Give me one second. अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। इंडियन जियोलॉजिकल सर्वे की पहली महिला निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Dhriti Banerjee. Dhriti Banerjee is the right answer, Indian zoological survey की नई निदेशक। हाल ही में किस प्रसिद्ध डोगरी भाषा की पहली आधुनिक महिला कवयित्री का निधन हो गया? ये थी पद्मा सचदेवा। अगर आपसे कभी पूछा जाए कि पद्मा सचदेवा कौन थी तो याद रखिएगा डोगरी भाषा की पहली आधुनिक महिला कवित्री थी। भाई आप लोग कहीं मत जाओ, थोड़ी देर आप मेरे साथ बने रहो, अभी आराम से आपका 200 हो जाएगा, बस हम लोग थोड़ा ही दूर रह गए हैं। हर साल हिरोशिमा दिवस कब मनाया जाता है? हर साल हिरोशिमा दिवस 6 अगस्त को मनाया जाता है, क्योंकि 6 अगस्त 1945 को ही हिरोशिमा पर आपका लिटिल बॉय नाम का एक परमाणु बम गिराया गया था और इसके बाद 9 अगस्त को नागासाकी डे मनाया जाता है, क्योंकि वहां पर फैटमैन नाम का एक बम गिराया गया था। लिटिल बॉय पहले गिराया गया था, फैटमैन बाद में गिराया गया था। तो इसको हिरोशिमा दिवस और नागासाकी दिवस के रूप में 6 अगस्त और 9 अगस्त को मनाया जाता है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर अब क्या कर दिया गया है? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कारों की जो शुरुआत हुई थी वो 1991 और 92 में हुई थी, उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुई थी। क्या आप बता सकते हैं पहला राजीव गांधी पुरस्कार किसको दिया गया था और अब इस पुरस्कार की राशि कितनी है? यानी कि अब राजीव गांधी पुरस्कार राशि कितनी है? पहला दिया गया था आपका विश्वनाथन आनंद को। पहला राजीव गांधी पुरस्कार जो दिया गया था वो दिया गया था विश्वनाथन आनंद को, और जो पुरस्कार राशि है वो अब वर्तमान समय में 25 लाख रुपए हो गई है। तो अभी इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कर दिया गया है। 2020 में यह पुरस्कार 5 लोगों को दिया गया था: रानी रामपाल, रोहित शर्मा, मरियप्पन थंगावेलू, मनिका बत्रा और विनेश फोगाट। राष्ट्रव्यापी जेलों के कामकाज को एक कंप्यूटरीकरण पोर्टल पर लॉन्च कर दिया गया है। इसके लिए किस योजना की शुरुआत की गई? इसके लिए किस पोर्टल की शुरुआत की गई है? फटाफट से शेयर कराएंगे एक बार, प्यार से, दिल से, मजा आ जाएगा, बहुत ही मजा आएगा। तो ये है ई प्रिजन। ई प्रिजन में 3 पार्ट हैं, याद रखेंगे उसको, थोड़ा डिटेल में पढ़ लें इसको, ये इंपॉर्टेंट है। E prison management information system, जिसे एमआईएस कहा जा रहा है, इसमें जो प्रिजनर्स हैं उनकी जो day to day regular activities हैं, यानी कि जो दिन प्रतिदिन का वो जो काम काज करते हैं उसका लेखा जोखा रहेगा।
एक और पार्ट है इसका नेशनल प्रिजन इंफॉर्मेशन पोर्टल। ये एक सिटीजन सेंट्रिक पोर्टल है जो आपको ये बताएगा कि कौन से जेल में कितने कैदी हैं, कि कहाँ कौन सी जेल है। इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका कारा बाजार। कारा बाजार जो है ये ई प्रिजन पोर्टल का पार्ट है, ई प्रिजन योजना का पार्ट है। कारा बाजार में क्या है कि जो जेल के अंदर चीजें डेवलप की जाएंगी उनको बेचने के लिए एक ऑनलाइन मार्केट प्लेस जो है वो डेवलप कराया जा रहा है। तो तीन याद रखिएगा, MIS, national prison information portal and Kara Bazar, सभी इंपॉर्टेंट है और ये सभी जो कंबाइंड फॉर्म में है वो ई प्रिजन के अंतर्गत डाले गए हैं। मांगदेछू जल विद्युत परियोजना को अभी हाल ही में ब्रूनेल पदक मिला। ब्रूनेल पदक जो है वो सिविल इंजीनियरिंग के क्षेत्र में दिया जाता है। ये परियोजना कहां पर स्थित है? शुभम पांडे, बहुत बढ़िया। बस इतना मत करो यार नमस्कार, थोड़ा सा ही नमस्कार करो, है ना, जल्दी जल्दी करो यार, तुम लोग बेइज्जती करा दी आज मेरी। उधर OLIVEBOARD वाले चैनल पर भी एक मैम लाइव है, उनके में बहुत ज़्यादा बच्चे हैं, हमारे में नहीं है यार। ठीक है, चलिए। MITS Lucknow, very good. Arunachal Pratap, पहचानते हो मुझे? तो ये कहाँ की है? ये बांग्लादेश की है। मांगदेछू जल विद्युत परियोजना जो है ये भारत सरकार और बांग्लादेश सरकार द्वारा मिलकर डेवलप की जा रही है। सेवेंटी थर्टी का रेशियो यहाँ पर रहा है। सेवेंटी परसेंट जो है हमने उन्हें लोन के फॉर्म में दिया, थर्टी परसेंट हमने उन्हें अनुदान के फॉर्म में दिया है। बांग्लादेश की वर्तमान समय में प्रधानमंत्री कौन है? शेख हसीना। किस राज्य सरकार ने घर घर स्वास्थ्य योजना एक है मक्का लई थेदी मारुथुवम शुरू किया है? इसको आप रिवीजन के तौर पर लीजिए, जल्दी जल्दी क्वेश्चंस को रिवाइज करते जाइए। ठीक है, हाँ। समीक्षा साहू बहुत जल्दी स्टार्ट करने वाले हैं। वीकली सीए नेक्स्ट वीक से आने लगेगा, वीकली सीए नेक्स्ट वीक से आने लगेगा, लेकिन उसको रैपिड फायर रखेंगे। इसे ट्राई करें। ये बताएं, तमिलनाडु, वेरी गुड। ये जो भाषा लिखी हुई है वो तमिल लिखी हुई है। आप में से किसी को तमिल आती है? मेरे को नहीं आती। मक्का लई थेदी मार्थुवम योजना जो है वो तमिलनाडु के नए मुख्यमंत्री बने हैं एम के स्टालिन। अच्छा, तमिलनाडु के एक नए राज्यपाल बने हैं, बता सकते हैं कौन है तमिलनाडु के नए राज्यपाल? कौन बने? अभी बने, अभी अभी बने तुरंत, मतलब ये एक दो दिन की न्यूज है कि अभी हाल ही में तमिलनाडु के नए राज्यपाल बनाए गए हैं। या बांग्लादेश की राजधानी टका, राजधानी ढाका, मुद्रा टका, प्रधानमंत्री शेख हसीना, अब्दुल हमीद जो हैं वो आपके गवर्न प्रेसिडेंट हैं। कबड्डी नेशनल स्पोर्ट्स है। बोंगो सागर, अरे अब निकल गया, चलो हटाओ।
जी current affairs आएगा, क्यों नहीं आएगा? Current affairs आपका रोज आएगा, कोशिश कर रहा हूं मैं वो हमेशा। तमिलनाडु के नए गवर्नर बने हैं आर एन रवि, ये नागालैंड के गवर्नर थे, नागालैंड के गवर्नर को तमिलनाडु भेजा गया है। अभी हाल ही में आपके जो चार गवर्नर बने हैं वो हैं यूके यानी कि आपके उत्तराखंड के गुरमीत सिंह, मैं लिखवा दे रहा हूं, याद कर लो आप। इसके अलावा पंजाब में नए पहुंचे हैं बनवारी लाल पुरोहित। बनवारी लाल पुरोहित पहले आपके तमिलनाडु में थे, उनको पंजाब का एक्स्ट्रा प्रभार दिया गया था, बोले हम इतना अप डाउन नहीं कर पाएंगे, तो बोले ठीक है तुम पंजाब जाओ। नागालैंड कौन पहुंच गए हैं? नागालैंड में अभी कोई नहीं पहुंचे हैं, लेकिन असम के जो हैं ना जगदीश मुखी, असम के जगदीश मुखी जो हैं वो आपके पहुंचाए गए हैं नागालैंड के एक्स्ट्रा प्रभार के तौर पर। ठीक है, चलो हाल ही में किस देश ने कोरल हानिकारक सनस्क्रीन पर प्रतिबंध लगा दिया? हाँ जी, भूटान की परियोजना है। सर भोज कीजिए किसी दिन, कहां, अपने घर पे करें कि आपके घर पे करें? जी थाईलैंड ने कह दिया है, थाईलैंड ने कहा है भैया ऐसा है सनस्क्रीन मत लगाओ, इससे कोरल को नुकसान पहुंच रहा है। पलाऊ पहला ऐसा देश था जिसने सनस्क्रीन पर प्रतिबंध लगाया था, थाईलैंड उसके बाद आ गया है। थाईलैंड ने कहा है कि कोई भी ऐसे सनस्क्रीन जिसमें इस तरह के केमिकल हैं जो कोरल्स को नुकसान पहुंचाते हैं, कोरल रीफ समझते हैं ना आप, है ना, प्रवाल भित्ति, उनको नुकसान पहुंचाते हैं, तो उनको बंद करना है आपको, उनको नहीं प्रयोग करना है। थाईलैंड की बात कर लेते हैं, थाईलैंड को थोड़ा सा देख लीजिएगा। अभी हाल ही में पूछा गया था कि गल्फ ऑफ सियाम कहाँ पर है, सियाम की खाड़ी कहाँ पर है, ध्यान रखेंगे ये दक्षिणी चीन सागर में है। थाईलैंड का जो राजधानी है वो है आपकी बैंकॉक, यहाँ पर लिखा हुआ है। थाईलैंड की राजधानी क्या है? थाईलैंड की राजधानी है बैंकॉक, और थाईलैंड की मुद्रा चलती है थाई बात। थाईलैंड की मुद्रा क्या चलती है? थाई बात। प्रयुत चान ओचा जो है वो वर्तमान समय में थाईलैंड पीएम है। प्रयुत चान ओचा जो है वो वर्तमान समय में थाईलैंड के क्या है? पीएम है। अच्छा, आप हमारे घर पे खाना खाएंगे? अरे इतने सारे लोगों को खाना तो नहीं खिला पाऊंगा मैं, फिर भी आ जाइए किसी दिन, देखते हैं। हर साल राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है? नेशनल हैंडलूम डे कब मनाते हैं? 10-15 मिनट का रैपिड फायर लेके आए, ठीक है। मुद्रा थाईलैंड की बात है, बात बी ए एच टी, याद रखें। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है? फटाफट फटाफट। Seventh August is the right answer. सिर्फ इतना ही इंपॉर्टेंट है, कुछ ज्यादा खास करने की जरूरत नहीं है। ये याद कर सकते हो कि 2015 में शुरू किया गया था। हाल ही में भारत छोड़ो आंदोलन की उन्यासीवीं वर्षगांठ कब मनाई गई? 7 अगस्त को जैवलिन डे भी मनाया जाएगा, बिल्कुल सही बात है। अभी आ रहा है वो, मैंने इसलिए नहीं बताया क्योंकि आ जाएगा वो। 8 अगस्त 1942 को आपका भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था, तो इसकी उन्यासीवीं वर्षगांठ जो है वो भारत छोड़ो आंदोलन क्रिप्स मिशन के विरोध में शुरू किया गया था 8 अगस्त 1942 को, इसलिए इसका शुरू किया जाता है। जैवलिन थ्रोअर नीरज चोपड़ा ने ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीत लिया है, वे भारत के किस राज्य से संबंधित है?
ठीक है, चलिए इसे आगे लेके जाते हैं। हाँ, नीरज चोपड़ा, नीरज चोपड़ा मतलब सही बात है, सारे चोपड़ाओं को पीछे छोड़ दिया इस लड़के ने। हरियाणा, हरियाणा के सोनीपत के रहने वाले हैं। और मैंने देखा इन, इनकी एक बात मुझे काफी अच्छी लगी, मैंने एक जगह इंटरव्यू इनका देखा था, वहां पे ये कह रहे थे कि यार हिंदी आती ना तो हिंदी में बात करो। सही बात है, हिंदी इंग्लिश आजकल हम लोग <coughs> दिखावे के पीछे भागते हैं, नथिंग मैटर। अच्छा, इनके कोच के बारे में भी जरूर जान लें। नीरज चोपड़ा के जो कोच हैं वो हैं उवे हॉर्न, और ये अकेले ऐसे एथलीट हैं जिन्होंने 100 मीटर तक भाला फेंका है। 100 मीटर बहुत बड़ी डिस्टेंस होती है यार, भाला फेंकना बड़ी बात है। सत्तासी दशमलव आठ अट्ठावन मीटर भाला फेंका था और इसी वजह से इन्होंने स्वर्ण पदक प्राप्त किया है। और 7 अगस्त को भाला फेंक दिवस के रूप में भी मनाया जा रहा है। टोक्यो 2020 में पहलवान बजरंग पुनिया ने पुरुषों के फ्री स्टाइल में कितने किलोग्राम वर्ग में कुश्ती में कांस्य पदक जीता? ये आदमी यार मतलब काफी कंसिस्टेंट है, है ना। ये 65 किलोग्राम से खेलते हैं। किससे खेलते हैं? 65 किलो। देखिए आपका जो current affairs है वो संडे को नहीं आता है, बाकी सभी जगह आता है। हम्म। एक बार शेयर कराएंगे प्यार से, मजा आ जाएगा। नेक्स्ट वन ट्राई करें, ठीक है। तो कांस्य पदक जीता था किसने? पहलवान बजरंग पुनिया ने। भारतीय महिला हॉकी टीम के कोच, मुख्य कोच ने अभी हाल ही में इस्तीफा दे दिया, उनका नाम क्या था? जिन्होंने इस्तीफा दिया उनका नाम क्या था बताइए? सुजार्ड मारिन। ग्रैम रीड जो हैं ये भारतीय मेंस हॉकी के हैं, कोच हैं। Ravi Shastri Indian cricket team के कोच हैं। रमेश पवार जो हैं वो इंडियन वीमेन क्रिकेट टीम के कोच हैं, ठीक है जी। रोज नहीं होती है ये क्लास, रोज आपकी सुबह, ये monthly current affairs है, यहाँ पर लिखा हुआ है monthly current affairs august 2021 by Rahul Mishra. अच्छा, आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो पहली बार आ रहे हैं? ईमानदारी से बताइएगा, मतलब मजाक में, सीरियसली। तो सुजार्ड मारिन ने टोक्यो 2020 ओलंपिक में ऐतिहासिक चौथे स्थान पर भारतीय महिला टीम रही थी। मतलब हॉकी में मजा ही आ गया था, चक दे इंडिया हो गया था एकदम ना। चलिए, एक महीने तक चलने वाला अभियान पानी माह, ये किस केंद्र सरकार द्वारा शुरू किया गया, किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया? जल जीवन मिशन के अंतर्गत पानी माह यानी वाटर मंथ किधर शुरू किया गया? बैट बल्ला के। सर मेरे फादर मेरे साथ बैठे हैं और कह रहे हैं थैंक यू सो मच, उनको चरण स्पर्श बोलिएगा। ये है लद्दाख, ये है लद्दाख।
तो एक महीने तक चलने वाला अभियान पानी माह केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख द्वारा शुरू किया गया है। अभियान का उद्देश्य ये है कि पानी की गुणवत्ता पर ध्यान देना, आपूर्ति पर ध्यान देना और रणनीति बनाना। तो लद्दाख में शुरू मनाया गया था पानी माह। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के जारी करने वाला कौन सा राज्य देश का पहला राज्य बन गया? अब ये कंफर्म हो गया है पूरी तरीके से। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो 2020 में आई थी उसको जारी कर दिया है पूरी तरीके से, मतलब उसी के हिसाब से वहां पढ़ाई लिखाई होगी। तो ऐसा कौन सा राज्य है जिसने ये जारी किया है? नकुल सिंह कह रहे हैं सर हम पहली बार आए हैं। दिनेश दत्ता आप भी पहली बार आए। थप्पड़ पड़ेगा खींच के दत्ता तुमको, हाँ, कनपट्टी लाल हो जाएगी तुम्हारी। कर्नाटका, आप सिर्फ ऑप्शन पे ध्यान रखिए, क्वेश्चन ऐसे ही फंसेगा। याशी पांडे आप नए हैं, आपको तो पढ़ा है, देखा है मैंने पहले से ही आप। <laughs> सबका आधार लिंक है, अच्छा हाँ बता देना, मैं जान जाऊंगा सबका आधार लिंक है यहाँ पर। कर्नाटका, कर्नाटका के यार राज्यपाल अभी हाल ही में बनाए गए हैं, कैबिनेट मिनिस्टर थे, रिटायर कर दिए गए। गॉड यार लैपटॉप काफी गर्म हो गया है, क्या हो गया इसको। तो एनईपी लागू करने वाला कर्नाटक देश का पहला राज्य है। कर्नाटक के राज्यपाल अभी हाल ही में नए बनाए गए हैं, टीसी गैलो। देखो पूरा मत पढ़ो, जो लिखा हुआ है वो आप पढ़ने का टाइम नहीं है, ये जो लिखा हुआ है उसको नहीं पढ़ना है, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, जहां मैं मार्क कर रहा हूँ, केवल बस उतना पढ़ो, बाकी पढ़ने की जरूरत नहीं। राजीव गौबा की शक्ल देखनी है, देखो यार आईएएस अधिकारी हैं, ज्यादा हल्के में ना लेना। इनका कार्यकाल अभी हाल ही में बढ़ा दिया गया है। ये कैबिनेट सेक्रेटरी थे। कितने साल का सेवा विस्तार दिया गया राजीव गौबा को? अच्छा ये बताओ, अजय कुमार जो हैं वो वर्तमान समय में कौन सेक्रेटरी हैं? अजय कुमार भल्ला बताओ। दो हैं, एक अजय कुमार है, एक अजय कुमार भल्ला है। और अभी हाल ही में आपके आ, क्या नाम था उनका, हाँ टीवी सोमनाथन, टीवी सोमनाथन जो हैं वो वर्तमान समय में कौन से सेक्रेटरी हैं? धन्यवाद साहिल। इनका जो विस्तार है हुआ है वो एक साल का हुआ है। अजय कुमार वर्तमान समय में आपके रक्षा सचिव हैं। कौन से सचिव है? रक्षा सचिव है। अजय कुमार भल्ला जो हैं वो आपके वर्तमान समय में होम सेक्रेटरी है, यानी कि गृह सचिव हैं। और टीवी सोमनाथन जो है वो फाइनेंस सेक्रेटरी हैं। वो कौन से हैं? वित्त सचिव हैं। हम अनादिकाल से पढ़ रहे हैं, बहुत बढ़िया। अजय भल्ला गृह सचिव है और टीवी सोमनाथन जो है वो फाइनेंस के सचिव हैं, इसको याद रखिएगा, है ना, डिफेंस के वो हैं, इनको याद रखें। अच्छा अगर पूछे पूछे फॉरेन सेक्रेटरी कौन है तो हर्षवर्धन श्रृंगला, हर्षवर्धन श्रृंगला, बहुत इंपॉर्टेंट। इससे इंपॉर्टेंट अगस्त में कोई न्यूज नहीं थी। मैं आपसे एक पूछना चाहूंगा, पहली बात तो उज्ज्वला योजना की शुरुआत कब हुई थी? उज्ज्वला का करेक्ट देख लीजिएगा, उज्ज्वला ऐसे ही लिखा जाता है, उज्ज्वला, है ना, ये करेक्ट नहीं लिखा हुआ है, करेक्ट ऐसा लिखा जाता है उज्ज्वला, ये करेक्ट नहीं लिखा हुआ है, यहां पे करेक्ट लिखा हुआ है, मैं अभी हट जाता हूं। तो उज्ज्वला, ठीक है, उज्ज्वला योजना, ठीक है। इसका टैगलाइन क्या है? उज्ज्वला योजना का टैगलाइन क्या है आपको पता है? फिलहाल इसको महोबा से शुरू किया गया है, 2.0 को 10 अगस्त को शुरू किया गया। कब शुरू किया गया? 10 अगस्त को इसको शुरू किया गया है महोबा से। <coughs> इसकी शुरुआत कहां से की गई थी? उज्ज्वला योजना 1.0 की शुरुआत 1 मई 2016 को की गई थी यूपी से, और यूपी के महोबा जिले से 2.0 की शुरुआत की गई है। इसमें आपको जो होता है ना कि फ्री में सिलेंडर दिए जाते हैं, 14.2 किलो के भी और 5 किलो के भी। ये कोई मानक नहीं है कि 14.2 का ही देना, जैसे ही वहां पे सुविधा हो मिलने की। इसकी टैग लाइन है स्वच्छ ईंधन बेहतर जीवन, स्वच्छ ईंधन बेहतर जीवन, टैगलाइन याद रखना है ना, स्वच्छ ईंधन बेहतर जीवन याद रखेंगे। 10 अगस्त को, है ना, यूपी के बलिया से पहला, बिल्कुल करेक्ट। ग्रुप डी का एग्जाम होगा कि नहीं होगा? होगा भाई, क्यों नहीं होगा। उत्तराखंड ने किस हॉकी खिलाड़ी को राज्य महिला सशक्तिकरण बाल विकास विभाग का ब्रांड एम्बेसडर घोषित किया है? क्यों नहीं होगा भाई? वंदना कटारिया को। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री जो हैं पुष्कर सिंह धामी, उन्होंने वंदना कटारिया को state women empowerment and child development department का आपका <clears throat> ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया। जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं वो है राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष रेखा शर्मा। इनका कार्यकाल अभी कुछ वर्षों के लिए बढ़ाया गया है, तो मतलब अगर आपसे ये पूछा जाए कि रेखा शर्मा किससे संबंधित हैं तो आपको याद रखना होगा इनका संबंध राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष हैं। ये प्रश्न पूछा गया था 2 साल पहले, मैंने ही एक एग्जाम दिया था उसमें पूछा था कि राष्ट्रीय महिला की अध्यक्ष कौन है, तो रेखा शर्मा। उस टाइम मुझे नहीं पता था। और इनका कार्यकाल कितने साल के लिए बढ़ाया गया? 3 साल के लिए इनका कार्यकाल अभी हाल ही में बढ़ा दिया गया है। और 1992 में राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना की गई थी। अच्छा, एक और चीज़ आ रही है महिला से याद मुझे, मिनी इप्पे का नाम सुना है आपने? मिनी इप्पे, अभी हाल ही में इनको मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया है। क्या आप बता सकते हैं कौन सी कंपनी में इनको मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया है? ठीक है, बताइए। <laughs> कह रहा है गुरुजी आजकल मोदी जी अपने आप को रविन्द्रनाथ टैगोर समझ रहे हैं, यार लुक तो ऐसे ही मार रहे हैं वो। मिनी इप्पे जो है वो एलआईसी की एमडी बनाई गई है। क्या बनाई गई? एलआईसी की एमडी, याद रखिएगा। अच्छा, भारतीय नौसेना के साथ किस देश ने 7 अगस्त को द्विपक्षीय अभ्यास जायद तलवार 2021 में भाग किया? जायद तलवार 2021 किसके किसके बीच में हुआ? इससे जुड़ी हुई एक चीज मैं और आपको और बता सकता हूं, मोहम्मद अल ख्वाजा, ख्वाजा मेरे ख्वाजा दिल में समा जा। मोहम्मद अल ख्वाजा जो हैं ये इजराइल में इस देश के राजदूत हैं। इजराइल में कभी कभी तो मुझे खुद भी अपनी राइटिंग बहुत गंदी लगती। इजराइल में भारत के राजदूत हैं। आज यार तुम लोग मतलब 200 नहीं करोगे क्या, कसम के खा के आए हो। यूएई, यूएई, यूएई की राजधानी अबू धाबी, मुद्रा दिरहम, इतना तो बता ही सकता हूं आपको। तो जायद तलवार जो है वो भारत और यूएई के बीच में हुआ है। अल हिंदी अल मोहिद्दीन अभी आ जाएगा तो उसके बारे में भी हम लोग बातचीत कर लेंगे। टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले तीसरे गेंदबाज कौन बन गए हैं? कजाकिस्तान का काजिंद हुआ था, काजिंद हुआ है अभी, खंजर नहीं हुआ है, काजिंद हुआ है। जेम्स एंडरसन, जेम्स एंडरसन जो हैं वो दुनिया के तीसरे गेंदबाज बन गए हैं जिन्होंने टेस्ट में सबसे ज़्यादा विकेट लिए हैं। सबसे ज़्यादा विकेट अगर आप देखें तो मुतैया मुरलीधरन के नाम पे हैं और लगभग उन्होंने टेस्ट में 800 विकेट के आसपास लिए हैं। और फिर सेन वार्न का नाम आता है, फिर उसके बाद एंडरसन, जेम्स एंडरसन आएगा, फिर उसके बाद अनिल कुंबले जो है उन्होंने 619 विकेट लिए हैं। टोक्यो ओलंपिक 2020 के समापन समारोह में भारत के ध्वजवाहक कौन थे? शेयर नहीं करोगे दोस्तों, एकदम जिद पर अड़े हो। जिन्होंने लाइक नहीं किया भैया वो लोग लाइक कर दो, बस थोड़े से ही करोगे तो 500 लाइक हो जाएंगे। इसका मतलब इतने लोग यहाँ पर आए, अगर वो चाहते तो लाइव रह सकते थे। तो ये रहे बजरंग पुनिया। कौन रहे? बजरंग पुनिया, ठीक है। यहाँ पर जो टेबल है उसको देख लो एक बार। सबसे ज़्यादा पदक उनतालीस पदक जीते हैं संयुक्त राज्य अमेरिका ने, पहले स्थान पर रहा। सॉरी, कुल 113 पदक जीते, उनतालीस स्वर्ण पदक जीते। भारत ने एक स्वर्ण पदक जीता और कुल सात पदक भारत को हासिल हुए टोक्यो ओलंपिक में। अड़तालीसवें स्थान पर भारत ने अपने यात्रा को समाप्त किया था। ये पूरा टेबल याद रखो। दूसरे नंबर पर चाइना था जिसने अट्ठासी पदक जीते थे, अड़तीस स्वर्ण पदक उसमें उनके पास थे। उत्तर प्रदेश सरकार ने काकोरी कांड का नाम बदलकर क्या कर दिया? 9 अगस्त 1925 को काकोरी कांड जो है हुआ था, ट्रेन लूटी गई थी काकोरी में, तो इसका नाम बदल दिया गया है क्योंकि कांड शब्द जो है वो उत्तर प्रदेश में अच्छा नहीं माना जाता, तो इसको अपमानजनक माना जाता है, तो इसका नाम अब कर दिया गया है काकोरी ट्रेन एक्शन। क्योंकि 9 अगस्त 2021 को, 2022 में ये 100 वर्ष, 2025 में शायद 100 वर्ष इसके पूरे हो जाएंगे, तो इसका नाम बदल दिया गया है। और इसमें 4000 रुपये लूट लिए गए थे ना भारतीय नौजवानों ने, राम प्रसाद मिश्र वगैरह थे। तो प्रतिवर्ष विश्व जैव ईंधन दिवस जो है ये कब मनाया जाता है?
दस अगस्त को। बायोफ्यूल डे प्रतिवर्ष 10 अगस्त को मनाया जाता है। इसके अलावा वर्ल्ड लॉयन डे भी जो है वो भी आपका 10 अगस्त को मनाया जाता है। वर्ल्ड लॉयन डे जो है वो भी आपका 10 अगस्त को मनाया जाता है। तो world biofuel day every year 10 August. क्यों? क्योंकि इसी दिन आपका जो रूडोल्फ डीजल थे उन्होंने अठारह सौ तिरानवे में मूंगफली के तेल से इंजन को चलाया था। इस बार इसकी जो थीम रही है the promotion of biofuels for better environment, the promotion of biofuel for better environment. ठीक, चलिए। भारतीय एथलेटिक्स महासंघ ने नीरज चोपड़ा के सम्मान में हर साल भाला फेंक दिवस मनाने का फैसला कब किया? सात अगस्त को, क्योंकि सात अगस्त को ही उन्होंने गोल्ड मेडल जितवाया था। कितनी दूर फेंका था? सत्तासी दशमलव अट्ठावन मीटर दूर भाला फेंका। द ग्रेट हिंदू सिविलाइजेशन ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? द ग्रेट हिंदू सिविलाइजेशन ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो द ग्रेट हिंदू सिविलाइजेशन पुस्तक जो है वो पवन कुमार वर्मा द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा लिखी गई? पवन कुमार वर्मा द्वारा। इस पुस्तक का पूरा नाम है achievement, neglect, bias and the way forward. Pawan Kumar Verma की ये पुस्तक है द ग्रेट हिंदू सिविलाइजेशन. इसके अलावा एक और पुस्तक है how the earth got its beauty नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? How the earth got its beauty. तो बिल्कुल क्वेश्चन लीक हो गया है, Sudha Murty is the right answer. Right answer is Sudha Murty द्वारा पुस्तक लिखी गई है how the earth got its beauty. यहाँ पर कुछ जब पीडीएफ आप लीजिएगा तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो मैंने लिख रखी हैं, जैसे आ, पवन कुमार वर्मा की द ग्रेट हिंदू सिविलाइजेशन हो गई, सुधा मूर्ति की हाउ अर्थ गॉट्स ब्यूटी हो गई, वेणु माधव गोविंदु और श्रीनाथ राघवन की the fourth lion essays for Gopal Krishna Gandhi, Rakesh Om Prakash Mehra की पुस्तक जरूर याद रखिएगा क्योंकि ये प्रोड्यूसर डायरेक्टर हैं, द स्ट्रेंजर इन मिरर। बाकी भी यहाँ पर पुस्तक जितनी भी है वो सारी इंपॉर्टेंट है, इनको एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। हाल ही में किस अर्धसैनिक बल ने पहली बार दो महिला अधिकारियों को युद्धक भूमिकाओं यानी कि कॉम्बैट रोल्स दिए हैं? तो ये है आईटीबीपी। आईटीबीपी के डायरेक्टर जनरल अभी हाल ही में चेंज कर दिए गए, उनका नाम क्या है? उनका नाम है संजय अरोड़ा। ये अभी आ जाएगा न्यूज़ में क्योंकि ये लास्ट अगस्त में चेंज किए गए थे। आईटीबीपी की बात करें तो इसका स्थापना 24 अक्टूबर 1962 को की गई थी। इसकी स्थापना कब की गई थी? 24 अक्टूबर 1962 में। मुख्यालय जो है इसका ये आपका न्यू दिल्ली में है। और शौर्य दृढ़ता कर्मनिष्ठा, शौर्य दृढ़ता कर्मनिष्ठा। आपसे, आप सभी से मेरी गुजारिश है कि 15 मिनट तक आप में से कोई भी प्लीज कहीं मत जाइए, आप सभी बने रहिए। हम लोग बड़े आराम से यहाँ पर 200 का आंकड़ा पार कर लेंगे। एक बार पार कर लें फिर आप चले जाइएगा।
और जो महिलाएं अपॉइंट की गई हैं उनका नाम है प्रकृति एंड दीक्षा। उनका नाम क्या है? प्रकृति एंड दीक्षा। दो महिलाएं यहां पर कॉम्बैट रोल में अपॉइंट की गई हैं आईटीबीपी में पहली बार। तो भारत तिब्बत सीमा पुलिस ने पहली बार दो महिला अधिकारियों को युद्ध भूमिकाओं में शामिल किया है। प्रकृति और दीक्षा ने अपना प्रशिक्षण पूरा करने के बाद युद्धक अधिकारी के रूप में शामिल हुई हैं। ठीक है, वैश्विक युवा विकास सूचकांक 2020 में भारत का स्थान कितना है? ग्लोबल यूथ डेवलपमेंट इंडेक्स। हाँ जी, बुक अगस्त में लॉन्च हुई है। ग्लोबल यूथ डेवलपमेंट इंडेक्स ये आपको बताना है, इसमें भारत का रैंकिंग कितना रहा है। कोई बफरिंग नहीं है मेरी तरफ से, कोई बफरिंग नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल, थैंक यू सो मच। और इसी बीच हमने यहाँ 500 लाइक पूरे कर लिए हैं, आप सभी का बहुत बहुत आभार है यहाँ पर। मतलब अब मुझे लग रहा है कि हाँ मैं इस चैनल पर भी <laughs> मतलब आपको पढ़ा सकूंगा। तो ग्लोबल यूथ डेवलपमेंट इंडेक्स जो है भारत का रैंकिंग कितना रहा है? 122। इस रैंकिंग में सिंगापुर जो है वो टॉप पर रहा है। जैसा कि आप सभी समझ रहे हैं कि यूथ टैलेंट से जुड़ा हुआ ये रैंकिंग है, यूथ डेवलपमेंट से जुड़ा हुआ रैंकिंग है। इसमें 122वें नंबर पर भारत रहा है और सिंगापुर जो है वो टॉप पर रहा है। ठीक है, आराम आराम से करिए, कोई जल्दी नहीं है। आप सिर्फ सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन और आंसर देखिए, आप डिटेल के चक्कर में मत पड़े। आप देखिए क्या फायदा कि आप पढ़ो इतना सारा याद कुछ ना रहे, तो सिर्फ उतना पढ़ो जितना याद रहेगा। किस राज्य सरकार ने आईटी क्षेत्र के लिए यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में राजीव गांधी पुरस्कारों के लिए एक घोषणा की है, उसका नाम राजीव गांधी पुरस्कार के नाम पर रखा जाएगा। Thank you, thank you. और कौन कौन लास्ट तक रहेगा? कविता कह रही है सर मैं लास्ट तक रहूंगा। हाथ उठाओ, कितने लोग कह रहे हैं कि सर मैं लास्ट तक रहूंगा। आप जो भी इमोजी बना सकते हैं वो बनाओ, वो हाथ उठाने वाला इमोजी होता है ना, वो भेजो मेरे को। महाराष्ट्र, महाराष्ट्र सरकार ने राजीव गांधी पुरस्कार की घोषणा की है और राजीव गांधी खेल रत्न का पुरस्कार ध्यानचंद पुरस्कार कर दिया गया। ओरांग नेशनल पार्क था उसका नाम भी हटा दिया गया, राजीव गांधी हटा दिया गया, उसको ओरांग नेशनल पार्क कर दिया गया। अगला प्रश्न बेहद इंपॉर्टेंट, इसको स्टार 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 बना लेना। 2022 तक कितनी गीगावाट अक्षय ऊर्जा यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी जो है वो हम प्राप्त करने वाले हैं। महाराष्ट्र के राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी रहेंगे, बस थोड़ी देर और चलेगा, खत्म ही होने वाला है, बहुत ज्यादा नहीं है। 175 गीगावाट हमें हर हाल तक हाजिर हासिल करना है। कब तक? 2022 तक, दिसंबर 2022 तक भारत इतना उत्पादन करने लगेगा अक्षय ऊर्जा का। Thank you, thank you. काफी सारे लोग हाथ बना रहे हैं। सब मुझे कुकिंग भी करना रहता है इसलिए आती जाती रहूंगी। अरे मोबाइल ले जाओ ना, मोबाइल में ऐसा पकड़ कर के कमेंट मत करो, है ना। तो 175 गीगावाट जो है वो हम यहाँ पर हासिल करने वाले हैं दिसंबर 2022 तक। ये आ गया अल मोहित अल हिंदी, अल हिंदी अल मोहित भी आपको लिखा हुआ मिलेगा, तो कंफ्यूज मत होइएगा, सेम है। ये किस देश के बीच में हुआ? ये किस देश के बीच में हुआ?
Thank you. Al Mohit Al Hindi जो है ये भारत और सऊदी अरबिया के बीच में हुआ है। सऊदी अरब के बारे में आपको पता होगा कि कोल से बिजली पैदा करने वाला पहला देश, महिलाओं को ड्राइविंग करने के लिए आदेश देने वाला पहला देश, बहुत कुछ यहाँ पर पहला पहला हुआ है। आईएनएस कोची जो है वो गया था सऊदी अरब हमारा। अल मोहिद और अल, ये पहला नौसैनिक अभ्यास है जो भारत और सऊदी अरब के बीच में आयोजित हुआ। सऊदी अरब के बारे में आपसे क्या बताएं, सऊदी अरब की राजधानी क्या है? रियाद है। और सऊदी सऊदी अरब की जो मुद्रा है वो क्या है? रियाल। अच्छा इधर मैं बैठा हुआ हूँ, रियाद है राजधानी, मुद्रा क्या चलती है? रियाल। रियाल जो है वो यहाँ की मुद्रा है, याद रखेंगे। बहुत अच्छे। अगला प्रश्न, स्वतंत्रता दिवस 2021 15 अगस्त को मनाया गया, इसकी एक थीम रखी गई थी, उसका नाम बताइए। स्वतंत्रता दिवस 2021 की एक थीम रखी गई थी और इसका आपको नाम बताना है। Nation first always first, nation on the way, our great nation, we together with our nation. यार कोई आ जाए तो पानी पीने को मिल जाए। यार कतर नहीं है उसकी राजधानी, अभी आएगा टू टू जीरो फोर सेवन वाला भी आएगा, बताया नहीं है मतलब आएगा, अगर वो इंपॉर्टेंट है तो आएगा जरूर, आप परेशान ना हो, है ना, ऐसा कुछ भी नहीं है जो छूटेगा। सर आपका शर्ट क्या करना है? तो इसका सही उत्तर होगा nation first always the first, ये इस बार इसकी थीम रही थी। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस हर साल कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस हर साल 12 अगस्त को मनाया जाता है और इसी दिन वर्ल्ड एलिफेंट डे भी मनाते हैं। कौन सा डे मनाते हैं? वर्ल्ड एलिफेंट डे भी हम लोग मनाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? 12 अगस्त को, ठीक है। और वर्ल्ड एलिफेंट डे भी कब मनाते हैं? इसी दिन मनाते हैं। कौन सा राज्य शहरी क्षेत्र में वन संसाधन अधिकारों को, यानी कि जिसके पास फॉरेस्ट में लैंड हुई, उसको भी एक लैंड ओनरशिप का दर्जा प्राप्त हुआ। अभी तक क्या होता कि फॉरेस्ट की लैंड की कोई वैल्यू नहीं होती थी, जंगल की जमीन किसी की नहीं होती थी, लेकिन जो आदिवासी वहां पर रहते थे उनको जबरदस्ती वहां पे प्रतिस्थापित कर दिया जाता था। तो इसको भी मान्यता दी है, किस राज्य ने दी है? छत्तीसगढ़ में दी है। छत्तीसगढ़ में लगभग 31% ऐसे हैं जो आदिवासी रहते हैं, इस वजह से वहां पर इसको दिया गया है। तो 31%, ठीक है। बारह अगस्त को हाथी दिवस भी मनाते हैं, इसको याद रखिएगा। क्वाड नेवी का कौन सा वार्षिक अभ्यास 25 से 29 अगस्त को आयोजित किया गया? पहले बात तो उसका नाम बताइए, फिर उसका एडिशन बताइए, और इस बार ये कहां पर आयोजित हुआ ये बताइए। क्वाड में कौन कौन से देश शामिल हैं? इंडिया, जापान, यूएसए और ऑस्ट्रेलिया। इन्होंने अभी हाल ही में 25 से 29 अगस्त को आयोजित किया गया, ये मालाबार अभ्यास था। कौन सा एडिशन था? ट्वेंटी फिफ्थ एडिशन था। शुरू कब हुआ था? 1992 में शुरू किया था भारत और यूएसए ने। 2015 में जापान भी शामिल हो गया और 2020 में ऑस्ट्रेलिया भी शामिल हो गया। इस बार कहां पर आयोजित हुआ? गुआम गल्फ ऑफ गुआम में, है ना, गुआम फिलीपींस के गुआम सिटी है, गुआम पोर्ट पर, गुआम बोलेंगे, गाँव लिख दिया मैंने, गुआम पोर्ट पर। ये फिलीपाइंस के पास आपको देखने को मिलेगा। अमेरिकन टेरिटरी है, यानी कि यूएस की टेरिटरी है, वहां पर इसको आयोजित किया गया था, पोर्ट ऑफ गुआम पे। कहां पर किया गया था? पोर्ट ऑफ गुआम, याद रखेंगे। इंपॉर्टेंट है कि कहां पर आयोजित हुआ। बकलोल में नहीं आयोजित हुआ है यार, पानी में आयोजित होता है ये, बकलोल जमीन है। हम्म। योगेश राजपूत, एक बार अटेंडेंस हो जाए इस क्वेश्चन के लिए। Deepa Das, unique community, Jitesh Ramteke, Vinay Sharma, Guam लिखिएगा, रॉय मैथमेटिक्स, रवि दैया चौवन किलोग्राम वर्ग, शिव लाखेरा और राजकुमार राज, सरिता कुमारी, पंकज कुमार, पवन थपवाल, विनोद कुमार, Vinay Sharma, K M Juhi, Vicky N K T, unique community Nirmay, Pawan Thapwal again, K M Juhi, Diksha Srivastava, Sunil, Akash bold. एक बार शेयर कराओ सब लोग, सबको टाइम दे रहा हूँ। ये क्वेश्चन मैं थोड़ी देर के लिए रोक रहा हूँ, एक बार शेयर कराओ सब लोग। Karan Tomar, Indore is the right answer. And Yashi Pandey, Vikas Yadav, the Karan, Rajneesh Kumar, Kumari Johi और अक्षय अक्षय वर्मा, <laughs> खुद ही नाम लिख दिया उसने, ठीक है। Study with Vivek and I think ये चैनल है कोई। शिवा लाखेरा, हम भी हैं सर, रघु बिल्कुल बिल्कुल आप भी हो, और Chunilal Patel, Gabbar Singh, Parth Pritam, NKT Indore is the right answer, ठीक है। अभी थोड़ी देर बाद फिर से ले लूंगा, परेशान मत हो, अटेंडेंस ले लूंगा फिर से। इंदौर, तो इंदौर को भारत का पहला वाटर प्लस शहर घोषित किया गया है। ओडीएफ प्लस के बाद जो रेटिंग होती है वो वाटर प्लस होती है। यहाँ पर मतलब आपका जो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट है वो पूरी तरीके से, मतलब सभी जगह सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट है, उसको क्लीन वाटर में बदलने का भी मामला है। प्लेयर ऑफ द मंथ किसे चुना गया है? साकिब अल हसन बांग्लादेश की और वेस्ट इंडीज की स्टेफनी टेलर को। ICC player of the month for July, July month के लिए चुने गए हैं साकिब अल हसन और स्टेफनी टेलर। किस राज्य सरकार ने कोरोना के कारण अनाथ हुए बच्चों की शिक्षा में नौकरी में एक प्रतिशत का आरक्षण देने की बात की है? कि एक प्रतिशत का आरक्षण देने को दिया। पवन थपाल आपका नाम जाने मैंने कितना लिया। चुन्नीलाल पटेल आपका नाम हो गया है ना। राहुल मिश्रा, अच्छा तुमने मेरा नाम ले लिया, सही है, बहुत बढ़िया। चलो भाई एक बार और लाइक वाइक कराओ इसको, वीडियो को, है ना। अभी तक आपने नहीं किया है, जाते जाते 600 लाइक हो जाएंगे तो दिल में तमन्ना आ जाएगी मेरे, मतलब दिल खुश हो जाएगा। महाराष्ट्र सरकार जो है वो एक परसेंट का आरक्षण देने की बात कर रही है और इसमें कई श्रेणी उन्होंने बनाई है, ए बी सी बनाई है। ए श्रेणी में वे बच्चे हैं जिनकी माता पिता की मृत्यु कोविड नाइन्टीन के कारण हुई है और उनके किसी रिश्तेदार या भाई बहन के बारे में कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है। बी श्रेणी में वे बच्चे शामिल हैं जो S C, S T, O B C समुदाय के हों, लेकिन उनके पास यह साबित करने के लिए पर्याप्त दस्तावेज नहीं है। सी श्रेणी में वो बच्चे डाले गए हैं जिन्हें सिर्फ शिक्षा में आरक्षण दिया जाएगा और उनके केवल पिता की ओर से रिश्तेदार मौजूद हैं।
Skytrax world airport award ranking 2021 में दुनिया का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे की सूची में शीर्ष पर कौन सा आया है? Which top the list of best airports in the world Skytrax world airport award ranking? तो वो है दोहा हमाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और जबकि अगर हम लोग बात करें तो दिल्ली का इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा 45वें स्थान पर है, इसके बाद हैदराबाद का 64वें स्थान पर है, मुंबई 65वें नंबर पर है, बेंगलुरु 71वें नंबर पर है। तो टॉप पर है दोहा का हवाई अड्डा, टोक्यो हनेडा हवाई अड्डा, फिर चांगी एयरपोर्ट तीसरे नंबर पर आ रहा है। ये Skytrax world airport ranking थी, इसको ध्यान रखिएगा कौन सी रैंकिंग थी ये। दिल्ली को कौन से नंबर पर रखा गया? दिल्ली को 45वें नंबर पर यहां पर रखा गया। ठीक है, चलो next one, British company House Fresh की रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? भारत का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? भारत का सबसे प्रदूषित शहर गाजियाबाद है। ये विश्व का दूसरा सबसे प्रदूषित शहर है, जबकि चीन का जो हेतान प्रांत है या होतान प्रांत जो है ये दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर है वर्तमान समय में। ये किसने दिया है? ब्रिटिश कंपनी हाउस फ्रेश द्वारा ये रिपोर्ट डेवलप की गई है। नेक्स्ट वन, 13 अगस्त 2021 को वाहन स्क्रैपिंग नीति का शुभारंभ किसने किया? अब क्या होगा, अगर आप अपने व्हीकल को स्क्रैप करेंगे तो उसके पैसे भी मिलेंगे और नए व्हीकल खरीदने पर आपको रजिस्ट्रेशन में छूट भी मिलेगी। तो ये वाहन स्क्रैपिंग नीति जो है वो 13 अगस्त को लॉन्च की थी हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस दिन को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में मनाया या मनाने की बात की? पहली बार पार्टीशन और रिमेम्बरेंस डे मनाया गया है, क्योंकि 14 अगस्त को देश में व्यापक रूप पर दंगे हुए थे 14 अगस्त 1947 को देश के विभाजन को लेकर के, इसी वजह से इसे विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में मनाया गया। हाल ही में रामसर सूची में कितनी नई भारतीय आर्द्र भूमि जोड़ी गई हैं, यानी कि कई कितनी इंडियन वेटलैंड जो हैं वो रामसर लिस्ट में ऐड की गई हैं और अब टोटल कितनी हो गई हैं? तो टोटल हमारे पास हो गई हैं 46, पहले 42 थी, तो जाहिर सी बात है अब चार और जोड़ी गई हैं, दो हरियाणा की हैं, दो गुजरात की। हरियाणा में अगर बात की जाए तो सुल्तानपुर और भिंडावा, जबकि थोल और वदावाना जो है ये गुजरात की है। तो दो हरियाणा दो गुजरात। और अगर हम लोग रामसर साइट की बात करें तो भारत के अंदर जो रामसर साइट है उनकी संख्या अब हो गई है 46। सर्वाधिक यूपी में है, मैक्सिमम यूपी में है, 10 आपको रामसर साइट यहाँ पर देखने को मिलेंगी। और अगर हम लोग बात करें तो देश की पहली जो थी वो थी चिल्का झील। चिल्का लेक जो है वो देश की पहली रामसर साइट थी। देश की पहली रामसर साइट कौन सी थी? चिल्का झील थी।
ठीक है, नेक्स्ट वन ट्राई करते हैं। भारत के किस पूर्व अंडर 19 विश्व कप विजेता ने भारतीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी अभी हाल ही में? अंडर 19 विश्व कप विजेता रहे पहले, और ये मतलब कभी-कभी होता है ना, जब समय से पहले घमंड आपके दिमाग में आ जाता है तो आप पागल हो जाते हैं, तो यही हुआ था इनके साथ भी। उन्मुक्त चंद जब विराट कोहली नहीं बने थे, अपने आप को विराट कोहली जैसा फील करने लगे थे। और यही बात है, दोनों में फर्क ये होता है कि यार विराट कोहली किसी और से नहीं लड़ रहा, वो किसी और के जैसा नहीं बनना चाहता। विराट कोहली अपने अपने जैसा बनना चाहता है, उसकी लड़ाई खुद से है। तो जब आदमी की लड़ाई खुद से हो जाती है, वो अपने से अपने अपने आप को अपने से बेटर बनाने पर लग जाता है, तो वो आगे जाता है। और जब आदमी दूसरे की तरह बनने लगता है और कंपेयर करने लगता है, तो उसकी हालत उन्मुक्त चंद जैसी हो जाती है। तो उन्मुक्त चंद जो है, ये बोला गया, मतलब इन्होंने जैसे ये अंडर 19 वर्ल्ड कप जीते, तो मैंने इनकी केस स्टडी पढ़ी थी, तो उसमें लिखा कि इन्होंने तुरंत ही अपना मैनेजर मैनेजर रख लिया, इनके भाव ऐसे बढ़ गए कि इनको इन्होंने आईपीएल भी खेलना ठीक नहीं समझा। बहुत सारी, मतलब सही है, घमंड का सर नीचे ही होता है, वही हुआ इनके साथ भी। बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अशोक चक्र, कीर्ति चक्र, शौर्य चक्र, ये ऐसे चक्र हैं, ऐसे गैलेंट्री अवार्ड हैं, वीरता पदक हैं, जो शांति के समय दिए जाते हैं, मतलब कोई युद्ध ना हो रहा हो, युद्ध के समय जो दिए जाते हैं परमवीर, महावीर, वीर, तो उन्हीं के उन्हीं के कंपैरिजन में इसको माना जाता है। तो इस बार पिछहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस जो मनाया गया, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि भाई इस बार कौन सा स्वतंत्रता दिवस मनाया गया, कौन से नंबर का, यही नहीं पता होता है बहुत सारे लोगों को। तो पिछहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। सर्वोच्च वीरता पुरस्कार मरणोपरांत अशोक चक्र किसे प्रदान किया गया है? तो एएसआई बाबूराम को दिया गया है, जबकि जो कीर्ति चक्र है वो दिया गया है अल्ताफ हुसैन भट्ट को। इन दोनों को ही ये मरणोपरांत दिया गया था। लगभग 144 वीरता पुरस्कार को मंजूरी दी गई थी, जिसमें से अशोक चक्र, एक कीर्ति चक्र और 14 शौर्य चक्र और चार बार टू सेना पदक, यानी कि four bar two, four time two सेना मेडल दिए गए हैं। 116 आर्मी मेडल दिए गए हैं, 5 नेवी मेडल दिए गए हैं और 2 एयरफोर्स मेडल दिए गए हैं। इसमें सिर्फ आपको यही याद रखना है कि अशोक चक्र किसको दिया गया और कीर्ति चक्र किसको दिया गया, बाकी तो पूछने को तो बहुत कुछ पूछ सकते हैं। तो अशोक चक्र है एएसआई बाबूराम और कीर्ति चक्र है अल्ताफ हुसैन भट्ट। केंद्र सरकार द्वारा कब से सिंगल यूज प्लास्टिक वस्तुओं पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने का फैसला किया गया है? पूरी तरीके से प्रतिबंध लगा देंगे। तो 2022 तक, जुलाई 2022 तक जितना प्लास्टिक यूज करना है कर लो, उसके बाद इस पर पूरा प्रतिबंध लग जाएगा। जैसे वो थर्माकोल और कटोरी चम्मच नहीं आते हैं, वो सब बेकार हो जाएंगे। हाल ही में केंद्र सरकार ने जुलाई 2022 तक सिंगल यूज प्लास्टिक को प्रतिबंध लगा दिया है और 30 सितंबर 2021 से बहुत सारे बदलाव किए गए कि प्लास्टिक कैरी बैग की मोटाई 50 माइक्रॉन से बढ़ाकर 75 माइक्रॉन कर दी जाएगी। 31 दिसंबर 2022 से 120 माइक्रॉन कर दी जाएगी। जितनी मोटी प्लास्टिक होती है उसको रिसाइकिल करना उतना आसान होता है। भारत की पहली मवेशी जीनोमिक चिप इंडी गौ किसके द्वारा जारी की गई? इंडी गौ, इंडी गौ क्या है? एक तरह की चिप होगी। जैसे मान लीजिए आप पता लगाना चाहते हैं कि ये जो भैंस आप लेके आए हो, ये या गाय लेके आए हो, ये किस नस्ल की है, तो इसका आपको कहीं ना कहीं से कंपेयरिंग कराना पड़ेगा। तो ये चिप आएगी आपका, उसका डीएनए वगैरह आप ले लो, उसे कंपेयर करा लो, आपको पता चल जाएगा जिससे इसका डीएनए मैच करे उस नस्ल की ये गाय होगी या भैंस होगी। तो इसको हमारे कृषि मंत्री धर्मे नरेंद्र सिंह तोमर ने लॉन्च किया था। तो नहीं नहीं सॉरी, केंद्रीय राज्य प्रौद्योगिकी मंत्री, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री जितेंद्र सिंह ने लॉन्च किया था। अब ये नहीं पूछा जाएगा कि किसने लॉन्च किया था, लेकिन जितेंद्र सिंह जी ने इसे लॉन्च किया था। तो केंद्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने इंडी गौ नाम की एक चिप लॉन्च की है। यह स्वदेशी पशु नस्लों जैसे गिर, कांग्रेस, साहिवाल, ओंगाल आदि मवेशियों की देसी नस्लों की शुद्ध किस्मों के संरक्षण के लिए भारत की पहली मवेशी जीनोमी चिप है। ठीक है, इसको किसने बनाया है? राष्ट्रीय पशु जैव प्रौद्योगिकी संस्थान हैदराबाद द्वारा इसको विकसित किया गया। तो अगर आपसे कभी पूछा जाए कि national institute of animal biotechnology ये कहां पर है, तो ये आपका हैदराबाद में है। ये आपका कहां पर है? हैदराबाद में। इसको याद रखिएगा। ठीक है, हाँ बढ़िया। अगला, पीएम नरेंद्र मोदी जी ने भारत को ऊर्जा स्वतंत्र, <clears throat> एनर्जी इंडिपेंडेंट, आत्मनिर्भर भारत ऊर्जा के मामले में भी कब तक बनाने की बात की है, कि कब तक बनाने का लक्ष्य रखा है, कि कब तक हम अपने आप को ऊर्जा, ठीक है, क्या पूर्व धारणा बना रखी, क्या हो गया, क्या कर दिया यूवी तुमने, कब तक करना है? 2047। ये देखो यार, यही मेरा दुर्भाग्य है कि इतने सारे लोग लाइक करके गए, और अगर ये लाइव बने रहते तो मेरे को भी 500-600 लोग लाइव देख रहे होते, मजा आ जाता आज। कोई नहीं, आप प्यार देते जितना आप कर रहे हैं उतना बहुत है मेरे लिए। आप सभी मेरे साथ बने रहें, यही मैं चाहता हूँ। तो भारत को ग्रीन हाइड्रोजन का नया वैश्विक केंद्र बनाने के लिए राष्ट्रीय हाइड्रोजन हाइड्रोजन मिशन की स्थापना की है। 2047 तक भारत को ऊर्जा स्वतंत्र बनाने का लक्ष्य भी रखा है। ठीक है, भारत को ऊर्जा स्वतंत्र बनाने का लक्ष्य भी रखा है। अब ग्रीन हाइड्रोजन की थोड़ी सी बात कर लीजिए। Green hydrogen manufacturing plant, green hydrogen manufacturing plant, India का ग्रीन हाइड्रोजन मैन्युफैक्चरिंग प्लांट कहां पर लग रहा है? ये आपका मथुरा रिफाइनरी में लगाया जा रहा है। कहां पर लगाया जा रहा है? मथुरा रिफाइनरी में लगाया जा रहा है। ये मथुरा रिफाइनरी में लगाया जा रहा है। Green hydrogen refuelling plant, green hydrogen refuelling plant ये आपका लग रहा है लेह लद्दाख में। इसे एनटीपीसी लगा रहा है और इसे Indian Oil Corporation Limited develop कर रहा है। इसे याद रखें, दो चीजें याद रखिएगा। ठीक है, क्लास बस खत्म होगा 10 बजे के आसपास। भारत के उनहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? पेपर आउट हो गया है। भारत के उनहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं हर्षित राजा। हर्षित राजा जो है भारत में अब कुल कितने ग्रैंड मास्टर हो गए हैं? 69 ग्रैंड मास्टर हो गए हैं। अच्छा, ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के हेड कौन है वर्तमान समय में? ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के हेड कौन है, आप बता सकते हैं? ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के हेड कौन है?
ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के हेड कौन है? नहीं जीवन सिंह, नहीं नहीं। Right answer is Sanjay Kapoor. All India chess federation के हेड कौन है? संजय कपूर। हर्षित राजा जो हैं वो नए शतरंज मास्टर्स बने हैं, ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। देश के पहले शतरंज मास्टर जो थे वो आपके थे विश्वनाथन आनंद, दूसरे नंबर पे थे दिव्येंदु बरुआ, और भारत की पहली ग्रैंड मास्टर महिला है एस विजय लक्ष्मी, सुब्रमण्यन विजया लक्ष्मी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त 2023 तक कितनी नई वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलाने की घोषणा की है कि 15 अगस्त 2023 तक हम भारत में इतनी वंदे भारत एक्सप्रेस चला रहे होंगे। अभी आपकी दो चल रही हैं और अभी उन्होंने कहा है कि 75 चलाएंगे। वंदे भारत एक्सप्रेस का पहले नाम क्या था? ट्रेन 18 था, और इसको पेराम्बुर चेन्नई में बनाया गया है। कहां पर बनाया गया है? पेराम्बुर चेन्नई में इसको डेवलप किया गया है। वंदे भारत एक्सप्रेस में जो वर्तमान समय में ट्रेन चल रही है वो दो चल रही है। पहली वंदे भारत एक्सप्रेस वाराणसी से और नई दिल्ली के बीच चलती है, जबकि दूसरी वंदे भारत एक्सप्रेस कटरा और नई दिल्ली के बीच में चल रही है। इसको याद रखेंगे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, फटाफट से इसका आंसर करिए। बहुत सारे लाइक हो गए हैं, मैं बड़ा खुश हूं आज। ठीक है, यजवेंद्र पहल चहल भी हाँ शतरंज प्लेयर था वो भी। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त को 100 लाख करोड़ रुपए की एक योजना का कार्यक्रम का एक घोषणा की है। उस योजना का नाम क्या है? 100 लाख करोड़ की योजना। बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर है, रोड एंड ट्रांसपोर्ट को डेवलप करना, सरकार की वो जमीनें जो सड़क के किनारे हैं और किसी काम नहीं आ रही उनको प्रयोग करना, उनको लीज पे देना, इस तरीके से बहुत सारे रोजगार पैदा करने की योजना है। तो गति शक्ति उसका नाम है। क्या नाम है? गति शक्ति। ठीक है। अगस्त 2021 में किस राज्य ने राज्य में चार नए जिलों के गठन की घोषणा की है? कि अगस्त 2021 में राज्य में चार नए जिले हो गए। पहले मैं बता देता हूं, पहले इस राज्य में 28 जिले थे, जाहिर सी बात है चार बनेंगे तो 32 जिले हो जाएंगे। कौन सा राज्य है जहां पे चार नए जिले बनाए गए हैं? तो right answer will be Chhattisgarh. Chhattisgarh में चार नए जिले बना दिए गए हैं। तो मुख्यमंत्री ने छत्तीसगढ़ प्रशासनिक विकेंद्रीकरण के सिलसिले को और आगे बढ़ाते हुए मोहल्ला मानपुर, शक्ति, सारंगढ़, बिलाईगढ़ और मनेंद्रगढ़ के गठन की घोषणा की है। अब राज्य में कितने जिले हो जाएंगे? 32 जिले हो जाएंगे। और ग्रामीण क्षेत्रों की भूमि में रहने वाले लोगों को उनकी जमीन का हक दिलाने के लिए स्वामित्व योजना जो है वो भी छत्तीसगढ़ में चलाई जा रही है। छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल, राज्यपाल अनुसुईया उइके।
राज्यपाल अनुसुईया उइके, ठीक है। 16 august 2021 को किस राज्य ने दलित बंधु योजना की शुरुआत की? दलित बंधु योजना, ये योजना जब आई वहां बवाल कट गया। ये पैसा पे करो, दस दस लाख रुपए दिए जा रहे हैं भाई इस योजना के अंतर्गत। कोई व्यापार शुरू करने के लिए 10 लाख रुपए दिए जा रहे हैं एक व्यक्ति को। ये है तेलंगाना सरकार, के चंद्रशेखर राव, के चंद्रशेखर राव। तेलंगाना की गवर्नर तमिलसई सौंदरराजन। हाँ जी, तमिलनाडु में भी नया जिला बना है मयिलादुथुरई, 31वां जिला बना है वहां पे। कर्नाटक में भी बना है विजयनगर। जाम्बिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? जाम्बिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? हकांडे हिचिलेमा। जाम्बिया की राजधानी बताइए, जाम्बिया की मुद्रा बताइए। इब्राहिम रईसी की बात करें तो ईरान के बने हैं। ईरान की राजधानी तेहरान। ईरान में मुद्रा क्या चलती है? रियाल। निकोल पाशनियान ये अगेन आ गए आर्मेनिया। आर्मेनिया की राजधानी येरेवन, मुद्रा चलती है ड्रैम। नाजिब मिकाती, नाजिब मिकाती लेबनान, कई बार हो चुका है ना नाजिब मिकाती का, बेरूत। मुद्रा चलती है पाउंड। हकांडे हिचिलेमा जो हैं ये आपके बने जाम्बिया। जाम्बिया की राजधानी लुसाका। जाम्बिया की राजधानी क्या है? लुसाका। जाम्बिया की कैपिटल क्या है? लुसाका। याद रखिएगा कैपिटल जो है वो लुसाका है। मुद्रा चलती है क्वाचा, क्वाचा मुद्रा क्या चलती है? क्वाचा, याद रखिएगा। अच्छा, इनको शकल तो देख लो इनकी, ये है हकांडे हिचिलेमा। तो United Party for National Development के अर्थशास्त्री हकांडे हिचिलेमा को मौजूदा एडगर लुंगो को हराने के बाद जाम्बिया का सातवां राष्ट्रपति चुना गया है। जाम्बिया आपका अफ्रीकन कंट्री है, जाम्बिया आपका अफ्रीकन कंट्री है। ये लो, ये क्वेश्चन और आउट हो गया। किस भारतीय को मरणोपरांत सर्वोच्च नागरिक सम्मान देने के लिए अमेरिकी कांग्रेस में प्रस्ताव पेश किया गया है? तो महात्मा गांधी को अमेरिकन कांग्रेशन मेडल, ये अमेरिका का सर्वोच्च नागरिक सम्मान होता है। जैसे अपने यहाँ भारत रत्न होता है ना, तो ये कांग्रेशनल गोल्ड मेडल है, ये संयुक्त राज्य अमेरिका में दिया जाने वाला सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। और अगर उन्हें ये पुरस्कार प्राप्त होता है तो इस <laughs> पुरस्कार को प्राप्त करने वाले पहले भारतीय होंगे। किस प्रसिद्ध लोकप्रिय संख्या सोडोकू के निर्माणकर्ता, यानी कि जिसको सोडोकू ने, सोडोकू को जिन्होंने बनाया था, उनका उनहत्तर वर्ष की आयु में अभी हाल ही में निधन हो गया। उनका नाम क्या था? उनका नाम क्या था? मोहनदास करमचंद गांधी। या वेरी गुड। एक बार और लाइक कर लो, मतलब सब लोग नहीं करना, जिन्होंने कर दिया वो दोबारा मत करना, नहीं खा जाएगा, ठीक है। तो ये है माकी काजी। माकी काजी जो है ये जापान से संबंधित हैं और अभी हाल ही में इनका देहांत हो गया था। सुडोकू के गॉडफादर के रूप में इनको जाना जाता है। राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर योजना किस राज्य सरकार ने शुरू की है? इनकी तस्वीर पहचान पा रहे हैं आप?
राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना जो है ये छत्तीसगढ़ सरकार ने शुरू की है। ये जो है भूपेश बघेल है, जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं ये भूपेश बघेल की है। तो 12 लाख भूमिहीन परिवारों को लाभान्वित करने के लिए 200 करोड़ रुपए प्रावधान के साथ राजीव गांधी ग्रामीण भूमि योजना जो है वो शुरू की गई है। कहां पर? आपके छत्तीसगढ़ में। आगे चलते हैं। हाल ही में किस देश के शोधकर्ताओं ने गणितीय स्थिरांक पाई के एक नए रिकॉर्ड आंकड़े की गणना कर ली है? तो ये स्विट्जरलैंड के साइंटिस्ट हैं, ये पाई का मान ही निकालते चले गए। 6.28 अरब संख्याएं लिख दी इन्होंने पाई के मान। आपको पता है ना 3.14 13 ऐसा कुछ होता है आगे जाके। तो याद रखेंगे कि 22 जुलाई, 22/7 का मतलब हो गया 22 जुलाई को पाई अप्रोक्सीमेशन डे मनाया जाता है। कौन सा डे मनाया जाता है? पाई अप्रोक्सीमेशन डे मनाया जाता है। 3.14 का मतलब हो गया 14 मार्च को आपका पाई डे मनाया जाता है। दोनों अलग अलग हैं, एक है pi approximation max pi approximation day और एक है pi day. World pi day जो है वो 14 मार्च को मनाते हैं, वो 3.14 को कंसीडर करते हैं। 3 मतलब मार्च हो गया, 14 डेट हो गया। 22 जुलाई को याद रखिएगा पाई अप्रोक्सीमेशन डे मनाया जाता है। ठीक है, याद रखेंगे, याद ही रखोगे, कोई ऐसा है नहीं, मतलब इसमें कुछ गड़बड़ नहीं है। जब जब मैं jaljala पढ़ाता हूँ तो मैं डेली बेसिस पे इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखता हूँ भाई। जो डेली current affairs होता है मैं उसको देखता हूँ। जैसे मेरे पास 5 अगस्त का current affairs है तो मैं 5 अगस्त में देखूंगा कि कौन सी ऐसी न्यूज़ है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। अगर उसमें इंपॉर्टेंट का मतलब 50% भी चांस है कि वो 50% भी आ सकती है आपके यहाँ, तो मैं उसे, अच्छा मैंने छः दशमलव दो आठ अरब बोल दिया ना, वहाँ पे बासठ दशमलव आठ खरब कर लीजिएगा, कुछ गलत लिख दिया मैंने वहाँ पर, छः दशमलव दो आठ अरब लिख दिया, कंफ्यूजन हुआ मुझे। बासठ दशमलव आठ खरब संख्याएं, ये ऐसा पूछा नहीं जाएगा कि कितनी संख्याएं हैं, लेकिन इतना कर लीजिए। 108 दिन और 9 घंटे का समय लगा। तो मैं क्या कह रहा था, मैं ये कह रहा था कि अगर मान लीजिए कोई डेली का न्यूज़ है तो उसमें अगर 50% भी चांस है उस न्यूज़ का आने का, तो मैं उसको अपने पास रख लेता हूँ। आपको वो monthly current affairs में आपको दिखेगी। बाकी जिसका मुझे लग रहा होता है इसका 10% चांस भी नहीं आने का, मतलब 50% से नीचे का चांस है उसके आने का, तो मैं उसको हटा देता हूँ। किस राज्य सरकार ने अगले 10 वर्षों तक भारतीय हॉकी टीम के दोनों टीम यानी कि वीमेन एंड मेंस के प्रायोजक बने रहेंगे, यानी स्पॉन्सर बने रहेंगे। और आज की डेट में इसी राज्य की वजह से आप भारतीय हॉकी टीम का सुनहरा युग फिर से एक बार देख रहे हैं। और ये है उड़ीसा। उड़ीसा के जो प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, वो खुद एक बढ़िया हॉकी प्लेयर खेलने वाले भी रहे हैं। ठीक है, केरल में ऐतिहासिक पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? केरल के मुख्यमंत्री पिनराई विजयन, गवर्नर आपके आरिफ मोहम्मद, मतलब केरल के शायद मुख्यमंत्री ऐसे होंगे जो ये मना रहे होंगे कि यार ये गवर्नर क्यों नहीं बदल रहे हो, आठ स्टेट के बदल दिए। अभी गुजरात में तो मुझे लगता है विजय रूपानी ने इस्तीफा दे दिया था, भूपेंद्र पटेल जो है वो गुजरात के नए मुख्यमंत्री बन गए। अभी थोड़ी देर पहले न्यूज आई है मेरे पास, मेरे पास क्या मतलब सबके पास आई है कि मुख्यमंत्री जो है विजय रूपानी की जगह कौन बन गए, भूपेंद्र पटेल बन गए। तो केरल के साहसिक पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में अभी हाल ही में किसे नामित किया गया है, उनका नाम बताइए। पीआर श्रीजेश को। केरला के रहने वाले हैं, गोलकीपर हैं, एकदम खड़ा रहा चट्टान की तरह बंदा, दे गोल दे गोल आ रहे थे सब रोक लिया। स्मार्ट हेल्थ कार्ड मुहैया कराने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? इंपॉर्टेंट न्यूज है। देश का पहला राज्य जिसने स्मार्ट हेल्थ कार्ड दे दिए। ये लो, जैसे आप मेडिक्लेम पॉलिसी लेते हैं ना, उसमें एक कार्ड मिलता है, आप जाइए किसी होटल हॉस्पिटल में, वहां पे वो कार्ड दिखा दीजिए, आपसे कोई पैसा नहीं लिया जाएगा अगर आपने पॉलिसी ले रखी है। तो देश का पहला राज्य बना है उड़ीसा। देश का पहला राज्य कौन सा बना है? उड़ीसा। ठीक है, बढ़िया। हॉकी गोलकीपर रहे हैं। तो उड़ीसा ने ऐसा किया है कि नवीन पटनायक ने देश की आजादी की पिछहत्तरवीं वर्षगांठ के मौके पर स्वास्थ्य क्षेत्र में बड़ा ऐलान किया। बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना, बीजू पटनायक जो थे वो इनके पिता थे। डेमोक्रेट डेयर डेविल उनकी पुस्तक है। स्मार्ट हेल्थ कार्ड मुहैया कराने का ऐलान किया है। प्रति वर्ष पांच लाख रुपए तक इलाज में आप खर्च कर सकते हैं और महिलाओं की यह सुविधा दस लाख रुपए है। तो ऐसा स्मार्ट हेल्थ कार्ड देने वाला उड़ीसा जो है वो पहला राज्य है। कहीं जाओ नहीं अब, अब यार हमें 200 तक ले चलो, अब हमें 200 तक ले चलो दोस्तों, भैया बहुत बेइज्जती हो गई यार, ऐसा ना करो, है ना। ग्रीन एटीएम गुड़गांव, बिल्कुल गरीब किसान का बेटा आ गए आप। सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम ने, कॉलेजियम जानते हैं ना, सिफारिश करता है कि अगला मुख्य न्यायाधीश कौन होगा या न्यायाधीश कौन बनेंगे सुप्रीम कोर्ट के। इस बार तीन महिलाओं, लो मैंने आंसर ही बता दिया, महिला न्यायाधीशों के नाम सिफारिश की है, तीन महिलाओं के नाम न्यायाधीशों की सिफारिश की है। और ऐसा हो सकता है कि हमें देश में पहले मुख्य, पहली मुख्य न्यायाधीश के रूप में, एक मतलब पहली महिला मुख्य न्यायाधीश के रूप में हमें देखने को मिल जाए। तो एससी कॉलेजियम द्वारा तीन महिलाओं जिनकी सिफारिश की गई है वो है बीवी नागरत्ना, ये कर्नाटक हाई कोर्ट की हैं, तेलंगाना हाई कोर्ट की हेमा कोहली और गुजरात हाई कोर्ट की बेला एम त्रिवेदी। पांच वरिष्ठतम न्यायाधीशों वाले एससी कॉलेजियम का नेतृत्व भारत के मुख्य न्यायाधीश एनवी रमन्ना, भारत के इस वर्तमान समय में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है? एनवी रमन्ना है। और ये इन्होंने तीन महिलाओं सहित नौ नामों की सिफारिश की है जो कॉलेजियम के तौर पर, नई नियुक्ति के तौर पर देश में मतलब सुप्रीम कोर्ट में आएंगे। भारत में प्रत्येक वर्ष सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? सद्भावना दिवस जो है दोस्तों ये हमारे पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी की याद में मनाया जाता है। 20 अगस्त को उनका जन्म होता है, इसीलिए हर साल 20 अगस्त को जो है वो सद्भावना दिवस के रूप में मनाया जाता है। 20 अगस्त जो है वो हर साल सद्भावना दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसके अलावा 20 अगस्त को ही मच्छर दिवस भी मनाया जाता है।
मॉस्किटो डे। इसके अलावा अक्षय ऊर्जा दिवस यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी डे भी आपका 20 अगस्त को ही मनाया जाता है। तो 20 अगस्त को तीन दिन हो गए, एक सद्भावना दिवस हो गया, एक आपका मॉस्किटो डे हो गया, एक आपका रिन्यूएबल एनर्जी डे हो गया। ये तीनों ही 20 अगस्त को मनाए जाते हैं। इसके अलावा 21 मई को राजीव गांधी जी की हत्या हुई थी, इसीलिए 21 मई को राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस भी मनाया जाता है। कौन सा दिवस मनाया जाता है? राष्ट्रीय आतंकवाद विरोधी दिवस भी मनाया जाता है। बहुत बढ़िया, ठीक है, ऐसे ही कर सकते हैं मॉस्किटो मॉस्किटो एनर्जी सद्भावना। हाल ही में किस देश ने तीन बच्चों की नीति को मंजूरी दे दी है? मतलब आप तीन बच्चे तक आराम से पैदा कर सकते हैं, तीन बच्चे ही आपको पैदा करने होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पैदा करिए। अब तो चाइना है, बहुत समय तक वहाँ पे वन चाइल्ड पॉलिसी चल रही थी, अब वहाँ पे तीन बच्चे पैदा किए जा सकते हैं। ठीक है, एक बार जम के शेयर कराओ भाई, है ना। और ये देखा जाए तो वहाँ पे जन्म दर सबसे कम हो गई है, इसलिए वजह से कुछ सालों में चाइना जो है विश्व का सबसे बूढ़ा देश हो जाएगा। हाल ही में मलेशिया के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो हाकांडे हिचिलेमा हमने पढ़ लिया, ये जाम्बिया चले गए। Ebrahim Raisi Iran, Abdullah Shahid UNGA यानी कि संयुक्त राष्ट्र जनरल असेंबली। तो बचे कौन? इस्माइल साबरी याकूब मलेशिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं। और मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर, मुद्रा कौन सी चलती है? रिंगित। करेंसी क्या चलती है मलेशिया में? रिंगित, याद रखेंगे, ठीक है। अब तो बहुत ही कम होते चले जा रहे हो एक एक करके यार। असम के मुख्यमंत्री ने किस जेल को एक विरासत स्थल के रूप में संरक्षित करने की बात की है? अभी कह रहे हो बेटा, लेकिन जब बच्चा होता है ना तो वो इतना प्यारा हो जाता है कि किसी को देते बनेगा नहीं तुमसे, अभी चाहे जितना बतिया लो। तो ये है सेंट्रल जेल जोरहाट को विरासत स्थल के रूप में विकसित करने की उन्होंने बात की है। एडवांस सैप टेक्नोलॉजी किसने विकसित की है? ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है कि अगर आप हवाई जहाज में लगा देना तो आप राडार पकड़ नहीं पाएगा उसको। तो ये डीआरडीओ ने विकसित की है। किसने विकसित की है? डीआरडीओ। डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? 1958 में। इसका मुख्यालय कहां पर है? न्यू दिल्ली में है। वर्तमान समय में इसके हेड कौन है? जी सतीश रेड्डी। कुछ चीजें तो ऐसी हो जाती हैं कि मतलब बार बार बताने में भी शर्म आने लगती है, ना बताओ तो बच्चे कहते हैं अरे ये बताते नहीं है। तो चैफ टेक्नोलॉजी आप समझ गए, इसका फुल फॉर्म कुछ नहीं है। चैफ टेक्नोलॉजी जो है कि राडार निर्देशित मिसाइलों को विचलित कर देंगे, मतलब कि जैसे कि आप, आपकी तरफ अगर मान लो मिसाइल आ रही है तो वो राडार के पकड़ में नहीं आ रहा हुआ जहाज, जिसकी वजह से वो मिसाइल जो है वो उसको डिटेक्ट नहीं कर पाएगी। किस राज्य ने या केंद्र शासित प्रदेश ने कारीगरों और बुनकरों के लिए एक कार खंडर योजना का अनावरण किया है? कार खंडर योजना अभी आ रहे हैं भाई। अच्छा तुम आगे आगे चल रहे हो, आगे कैसे पहुंच गए भाई? कारखंडर योजना जो है वो आपका जम्मू कश्मीर का योजना है। मनोज कुमार सिन्हा वर्तमान समय में आपके लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, कहाँ के? जम्मू कश्मीर के। पुणे में एक कैंट स्टेडियम है, उसका नाम किस ओलंपियन के नाम पर रखा गया है? पुणे में कैंट, एक कैंट स्टेडियम है, उसका नाम किस ओलंपियन के नाम पर रखा गया है? बताइए बताइए फटाफट बताइए। पुणे में कैंट स्टेडियम है, उसका नाम किस ओलंपियन के नाम पर रखा गया है? नीरज चोपड़ा के नाम पर। ये एक स्कीम चला रहे हैं भारत सरकार वाले। क्या कर रहे हैं वो कि जो भी आएगा तो Olympic athletics track and field में उन्होंने ये जीता है, और आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट परिसर में एक स्टेडियम का नाम टोक्यो ओलंपिक के नाम स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा के नाम पर रखा गया है। Neeraj Chopra army sports stadium कर दिया गया है। एक्चुअल में क्या कर रहे हैं, एक स्कीम चल रही है जिसके जरिए ओलंपिक में जो लोग भी पदक जीत रहे हैं उनके नाम पे स्टेडियम के नाम रखना, उसके नाम पे स्मारकों के नाम रखने से उनका नाम मिलेगा और लोगों को प्रेरणा भी प्राप्त होगी, इस वजह से इसको किया गया है। ठीक है। Indian film festival of Melbourne 2021 में द फैमिली मैन 2 के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार। अब फैमिली मैन 2 में था कौन? मनोज बाजपेयी था यार, ये कैसा प्रश्न हुआ? तो मनोज बाजपेयी को यहाँ पर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता इन सीरीज, वेब सीरीज दिया गया है। विद्या बालन को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार दिया गया है Indian film festival of Melbourne में शेरनी फिल्म के लिए। जबकि सोराई पट्टरू, सोरोराई पट्टरू ये पुस्तक है, ये मूवी है सूर्या की, उसके लिए उन्हें बेस्ट फिल्म एक्टर का पुरस्कार दिया गया है Indian film festival of Melbourne में। हाल ही में किस देश का नाम बदलकर इस्लामिक अमीरात ऑफ अफगानिस्तान कर दिया गया है? तो ये है अफगानिस्तान। इसमें तो कुछ है ही नहीं, अफगानिस्तान में नई सरकार बन गई है, बड़ा मामला चल रहा है उनका। भारत की सबसे अधिक ऊंचाई 11,000 फीट पर एक हर्बल गार्डन बनाया गया है, ये कहां पर बनाया गया? ये हर्बल गार्डन जो है ये कहां पर बनाया गया? उसमें एक वन अधिकारी की भूमिका उन्होंने निभाई थी। मनोज बाजपेयी एकदम फायर। हाँ, तो 11,000 फीट पर हर्बल गार्डन जो है ये उत्तराखंड में बनाया गया है, उत्तराखंड के चमोली जिले में। यहीं पर अभी भागीरथी नदी जो थी वो बहाव आ गया था काफी तेजी से, तो एक दुर्घटना हो गई थी यहाँ पर। हर्बल गार्डन का उद्घाटन यहीं पर किया गया है। हुरून 500 सबसे मूल्यवान सूचकियों कंपनी में सूची में 2021 में भारत की रिलायंस इंडस्ट्री जो है वो कौन से नंबर पर है? हुरून ग्लोबल में भारत की जो रिलायंस इंडस्ट्रीज है वो आपका 57 नंबर पर है। कौन से नंबर पर है? 57 नंबर पर है। और इस सूची में एप्पल जो है वो दुनिया की सर्वश्रेष्ठ बढ़िया कंपनी है। तो हुरून ग्लोबल 500 सबसे मूल्यवान कंपनियों की सूची में एप्पल दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी है। एप्पल के बाद माइक्रोसॉफ्ट, अमेजन, अल्फाबेट, फेसबुक, टेंसेंट के रूप में रहे हैं, जबकि रिलायंस इंडस्ट्रीज इसमें सत्तावन स्थान पर आई है।
इसमें 12 कंपनियों को जगह मिली है। और अभी हमने देखा था कि फॉर्चून ग्लोबल में 7 इंडियन कंपनी को जगह मिली थी, जिसमें वॉलमार्ट सबसे ऊपर था और रिलायंस का जो पोजीशन था वो 159, 55 था। तो ये एक तरह से रिवीजन भी आपका यहाँ पर हो गया। आगे चलते हैं। हाल ही में ग्रीन स्टील उत्पादन करने वाला कौन सा विश्व का पहला देश बना है? ग्रीन स्टील का मतलब यह है कि स्टील के उत्पादन में काफी ज्यादा कोयला लगता है, काफी ज्यादा आपका फ्यूल वगैरह लगता है, तो वो फ्यूल नहीं लग रहा है वहां पर, पूरी तरीके से इसको ग्रीन हाइड्रोजन से डेवलप किया गया है या ग्रीन फ्यूल से इसको डेवलप किया गया है। तो ऐसा करने वाला स्वीडन जो है वो पहला देश है जहां पर आपको ग्रीन स्टील मिलेगा। क्या मिलेगा? हरा स्टील नहीं होगा, मतलब उसको पैदा करने में या उसको प्रोडक्शन करने में किसी भी तरीके के फ्यूल का इस्तेमाल नहीं किया गया है जो आपका कन्वेंशनल फ्यूल होते हैं, मतलब पेट्रोल का इस्तेमाल नहीं किया, डीजल का इस्तेमाल नहीं किया, वहां पे कोयले का इस्तेमाल नहीं किया गया। ठीक है, तो फिलहाल हाइब्रिड को रेखांकित करने का विचार इस्पात उत्पादन में कोयला और कोक के बजाय 100% जीवाश्म मुक्त हाइड्रोजन का उपयोग यहां पर करने की बात की गई है। ठीक है, कोर कोर कोरिया, कोरिया गलत है। हाल ही में किस दिग्गज बीजेपी नेता कल्याण सिंह का निधन हो गया? वह किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? <laughs> बताइए। वी कैन से दैट कि नो कार्बन यूज। बीजेपी नेता कहां के थे? चने खा गए हो तो मत खाओ भाई, अभी रात में चने नहीं खाए जाते, चने खाने हैं सुबह खाओ। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं वो, रहे थे 2014 से लेकर 2019 के बीच में वो राजस्थान के राज्यपाल रहे और 20 अगस्त 2021 अगस्त 2021 को लखनऊ में उनका निधन हो गया था। जून उन्नीस सौ इक्यानवे से दिसंबर उन्नीस सौ बानवे और फिर सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे से नवंबर उन्नीस सौ निन्यानवे तक वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे थे। उन्हीं के टाइम पर ये राम मंदिर वाला जो हुआ था मुद्दा, नहीं उनके टाइम में नहीं, मुलायम सिंह के टाइम पे हुआ था। राम बाबरी मस्जिद कब गिराई गई थी? उन्हीं के नहीं, बाबरी मस्जिद गिराई गई है उन्नीस सौ बानवे में। हाँ, तो उसी टाइम ये रहे होंगे, मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ, शायद उस टाइम मुलायम सिंह की सरकार थी कि कल्याण सिंह की सरकार थी। 2021 में संस्कृत दिवस कब मनाया गया? संस्कृत विश्व की सर्वाधिक टेक्निकल भाषा है और ये इसका संस्कृत दिवस हर साल श्रावण पूर्णिमा, जिस दिन रक्षाबंधन पड़ा था उस दिन मनाई गई थी। रक्षाबंधन किस दिन पड़ा था? 22 अगस्त को पड़ा था। तो इस बार जो मनाया गया है वो 22 अगस्त को मनाया गया, क्योंकि संस्कृत दिवस जो है वो श्रावण पूर्णिमा को मनाया जाता है, अगस्त की श्रावण पूर्णिमा को। तो वही बात है, मतलब अगस्त में श्रावण पूर्णिमा या श्रावण पूर्णिमा आप बोले तो यह दिन 22 अगस्त को मनाया गया है। पहली बार 1969 में मनाया गया। तो संस्कृत दिवस के बारे में बात करें तो सबसे इंडो यूरोपीय भाषाओं में से एक है, सबसे पुरानी। कर्नाटक में एक ऐसा गांव है जहां हर कोई संस्कृत में ही बात करता है। गांव का नाम शिमोगा जिले के मत्तूर है। संस्कृत को उत्तराखंड की आधिकारिक भाषा घोषित किया गया है। शास्त्रीय संगीत में कर्नाटक और हिंदुस्तानी में संस्कृत का प्रयोग करते हैं। वर्तमान समय में आपके एजुकेशन मिनिस्टर कौन है, शिक्षा मंत्री कौन है, बता दो फटाक से।
तब तक मैं बता देता हूँ वर्ल्ड हिंदी डे कब मनाया जाता है। वर्ल्ड हिंदी डे प्रतिवर्ष 10 जनवरी को मनाया जाता है। वर्ल्ड अंग्रेजी डे कब मनाया जाता है? 23 अप्रैल को। भाई हमने संस्कृत डे देखा तो ये भी देखना जरूरी था कि हिंदी दिवस कब मनाते हैं? 10 जनवरी को, और अंग्रेजी दिवस कब मनाते हैं? 23 अप्रैल को। वर्तमान समय थे, वर्तमान समय में आपके एजुकेशन मिनिस्टर कौन है, शिक्षा मंत्री कौन है वर्तमान समय में? धर्मेंद्र सिंह प्रधान। वेरी गुड हीरो, बहुत बढ़िया। धर्मेंद्र सिंह प्रधान वर्तमान समय में आपके शिक्षा मंत्री हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया। पीछे जाओ नहीं, ये जो तस्वीर आप देख पा रहे हैं इनका नाम है, आप पहचानो, मणिपुर के नए राज्यपाल हैं ये। इनका नया, इनका नाम बताइए, मणिपुर के नए राज्यपाल। देखिए गंगा प्रसाद की बात करें तो सिक्किम के हैं, ये सिक्किम के हैं। मंगू भाई एमपी के हैं, और श्रीधरन पिल्लई गोवा के बन गए हैं। तो बचे कौन? ला गणेशन। तो ला गणेशन जो हैं वो मणिपुर के नए राज्यपाल बनाए गए हैं। ठीक है। आहा, 600 लाइक हो गए, क्या बात है, छा गए यार तुम लोग, आग ही लगा दिए। कोई तो लाइक कर दो यार। अरे नहीं, 600 नहीं हुए, 598 हुए अभी। चलिए ये बताइए दत्ता, तेरे को कहाँ से दिख रहे हैं 599 लाइक? मेरे को तो 598 ही दिख रहे हैं। शेयर कराओ यार एक बार, ये कम हो गए, कम मत हो। विश्व का सबसे ऊंचा थिएटर कहाँ पे लगेगा? लद्दाख में लगेगा। अब लद्दाख वाले जो हैं वो पिक्चर देख पाएंगे, तो वहां पे थिएटर लगाया जा रहा है और इस थिएटर को लगा रही है पिक्चर टाइम डिजीप्लेक्स। कौन लगा रही है? पिक्चर टाइम डिजीप्लेक्स। ग्यारह हजार पाँच सौ बासठ फीट की ऊंचाई पर इस थिएटर को बनाया जा रहा है और ये विश्व का सबसे ऊंचा थिएटर होगा, सबसे ऊंचा थिएटर होगा। रोविंग सिनेमा इसमें चलेगा। रोविंग मतलब वो रोल वाला नहीं चलता, रील चलता उसके हिसाब से। इस हिसार, हरियाणा में है हिसार, स्थानीय हवाई अड्डे का नाम बदल दिया गया है, क्या रख दिया गया है? बहुत अच्छे, ठीक है यार, हमें तो 599 ही दिख रहे हैं, क्या बात है, 607 लाइक हो गए। मतलब तुम लोग लाइव रहते ना तो कसम से मजा ही आ जाता। तुम लोग बर्बाद कर रहे हो पूरा जीवन मेरा। आते हो चले जाते हो, कभी मेरे हिसाब से भी चल लिया करो, अपने ही हिसाब से चलना होता है। कोई नहीं, चलो। हिसार के स्थानीय हवाई अड्डे का नाम महाराजा अग्रसेन के नाम पर रखा गया। तुम लोग कहो सर बोल तो सब जाते हो और हर बात के बाद बोल देते हो कोई नहीं, है ना। अरे टेक्निक है ये, अपन का स्टाइल है बाबू राव का।
महाराजा अग्रसेन के नाम पर रखा गया है, चौधरी चरण सिंह के नाम पर नहीं रखा गया है। हम्म। अच्छा, देश में कुल कितने इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं? 34 इंटरनेशनल एयरपोर्ट देश में कुल कितने हैं? 34, 34 इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। ठीक है। विश्व में सर्वाधिक विदेशी मुद्रा भंडार वाले देशों की सूची में भारत कौन से नंबर पर है? विश्व में सर्वाधिक विदेशी मुद्रा भंडार वाले देशों की सूची में भारत कौन से नंबर पर आया है? तो विश्व में सर्वाधिक विदेशी मुद्रा भंडार वाले देशों की सूची में जो भारत है वो पांचवें नंबर पर, पहले नंबर पर चाइना है। अगर देखा जाए तो चाइना ये है, फिर दूसरे नंबर पर जापान है, फिर स्विट्जरलैंड है, फिर इंडिया है। नहीं, हम चौथे नंबर पर हैं, सॉरी माफी चाहूंगा, मैंने पांचवा लिख दिया क्या? हाँ, चौथे नंबर पर है, सॉरी हमसे गलती हुई, चौथे नंबर पर है। तो भारत कौन से नंबर पर है? चौथे नंबर पर है। पांचवा नहीं, उसको करेक्ट कर लेना। आप बढ़ो, हम आपके साथ हैं। अक्का रोहित, क्या बात है, कर हर मैदान फतेह, गाना बढ़िया है ये। हाल ही में ओम नंबियार का निधन हो गया, वह निम्न में से किसके कोच थे? पहचान पा रहे हैं आप इनको? इनका नाम है पिला वुल्ला कांडी, पिला वेल्ला कांडी थेलेपरल थेलेप रामिल ऊषा, थेलेपरनिल ऊषा, पीटी उषा, पीटी उषा के कोच थे जिनका भी हाल ही में निधन हो गया। महाकाल भाग्य आज, हाँ ये बाबूराव का स्टाइल है, हाँ या चलो एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न, ध्यान से सुनिएगा इसको। देखिए, एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन विधेयक था 2021। सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों की पहचान उल्लिखित करने के लिए राज्य सरकारों की शक्ति को बहाल करने वाला ये संशोधन है। ये शक्तियां 342 में दी गई हैं और ये संशोधन 342 ए में संशोधन करता है और इस तरीके से संविधान में 105वां संविधान संशोधन हो गया है। ये विधेयक 102वें संविधान संविधान संशोधन के रूप में आया था, एक सौ सत्ताईसवें संविधान संशोधन विधेयक के रूप में आया, मतलब इस बार फिर से आया 2021 में, और अब ये कंप्लीट हो गया है 105वां संविधान संशोधन विधेयक। और इसके जरिए जो महाराष्ट्र सरकार ने मराठों को ओबीसी में आरक्षण दिया था वो रद्द कर दिया गया था, वो रद्द कर दिया गया था। तो 342 एक एक खंड एक और दो में संशोधन करेगा। तो ये मत कहिएगा कि 127वां संविधान संशोधन है, ये जो है वो 105वें संविधान संशोधन को यहां पर, यानी कि 105वां संविधान संशोधन हुआ है। ठीक है, विधेयक जो था इस तरह के संविधान संशोधन जो विधेयक आए हैं वो 127वें नंबर का था, समझ रहे हैं? मतलब उसमें से सारे संविधान संशोधन नहीं हो पाए, 127 संविधान संशोधन विधेयक आए उनमें से सब में नहीं हो पाया, 105 संविधान संशोधन हुए। अब क्लियर है?
सर आपका current affairs लास्ट मंथ से देखना शुरू किया है, बढ़िया, थैंक यू। एनएमपी का फुल फॉर्म क्या है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज रही थी अगस्त के दौरान। नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन, ये इसमें सरकार क्या करने जा रही है कि जो भी सरकार की ज़मीनें हैं, जो भी उनके पास खाली पड़ी है, उनको लीज पर देने वाली है। हाईवे के जरिए एक दशमलव छः लाख करोड़ जुटाने का लक्ष्य है, रेलवे में एक दशमलव पाँच करोड़ लाख करोड़ जुटाने का लक्ष्य है, मतलब जुगाड़ बनाया जा रहा है। ग्यारह हज़ार चार सौ पचास करोड़ रुपए स्टेडियम से जुटाए जाएंगे। पावर ट्रांसमिशन के जरिए चार लाख बावन हज़ार करोड़ रुपए जुटाए जाएंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर पैसे जुटाने की बात की जा रही है। तो याद रखिएगा ये है नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन, यानी कि राष्ट्रीय मुद्राकरण। इसमें छह लाख करोड़ रुपए की जिस संपत्ति की पहचान की है उसमें सड़क सबसे ऊपर है। इसका मेन मोटिव ये होगा कि जो भी सरकारी संपत्तियां हैं उनको लीज पर दिया जा सके, ताकि उनको सरकार को मेंटेनेंस का पैसा ना देना पड़े और काम भी हो जाए। अगला है उभरते सितारे फंड की स्थापना किसने की है? उभरते सितारे फंड की स्थापना एग्जिम बैंक और सिडबी दोनों ने मिलकर के की है कि जो भी स्टार्टअप हैं और लग रहा है कि वो सौ मूल्यवान कंपनियों में कन्वर्ट हो सकते हैं तो उनमें फंड डाला जाएगा और उसके जरिए जो भी प्रॉफिट जनरेट होगा वो उभरते सितारे फंड के तरीके डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। ये भी एक तरह का म्यूचुअल फंड के जैसा ही है। तो ये दो बैंकों ने जारी किया है, एक है एग्जिम बैंक और एक है सिडबी। एग्जिम बैंक की स्थापना 1982 में की गई थी, मुंबई में इसका मुख्यालय है। वर्तमान समय में डेविड रस्किन्हा, डेविड रस्किन्हा जो हैं वो एग्जिम बैंक के हेड हैं। और सिडबी की स्थापना नाइनटीन नाइंटी, आ, 1990 में आई थी, दो अप्रैल में आया है। मुख्यालय इसका लखनऊ में है, लखनऊ में है। शिवमन्यम, शिव सुब्रमण्यम स्वामी जो हैं वो वर्तमान समय में इसके हेड हैं, ठीक है, याद रखिएगा। ओणम उत्सव निम्नलिखित में से किसके साथ समाप्त होता है? अभी तक प्रश्न ये बनता था कि ओणम जो है ये किस राज्य में मनाया जाता है, तो ओणम जो है वो केरल राज्य में मनाया जाता है। इस उत्सव की जो समाप्ति होती है वो थिरुवनम पे समाप्ति होती है, जबकि इसकी जो शुरुआत होती है वो अथम से होती है। जो पहला दिन होता है उसे अथम कहा जाता है, जो अंतिम दिन होता है उसे थिरुवनम कहा जाता है, ठीक है। दो अप्रैल 1990, ठीक है। अच्छा 1982 एग्जिम बता रहे हो, सिडबी, बहुत बढ़िया, बता तो दिया यार। ये कम मत हो, कम मत हो, कम मत हो। कल क्लास आएगा और अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसी बीच 612 लाइक हो चुके हैं, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। तो ओणम केरल का प्रसिद्ध त्यौहार है, इसको थोड़ा पूरा पढ़ लीजिए क्योंकि आजकल जब एग्जाम में क्वेश्चन आ रहे हैं वो थोड़ा काफी ज्यादा उससे आ रहे हैं। तो त्यौहार अथम से शुरू होता है और थिरुवनम पर खत्म होता है। त्यौहार दस दिनों तक चलता है। मलयालम कैलेंडर के अनुसार ज्योतिष सितारों के नाम पर इसको रखा गया है। ओणम के उत्सव की शुरुआत अथम से होती है। केरल में लोग अपने घरों को पीले फूलों से सजाते हैं, जिन्हें पोक्कालम के नाम से भी जाना जाता है। त्यौहार के दूसरे दिन चिथिरा के नाम से जाना जाता है। ओणम का तीसरा दिन जिसे ओना कोडी और आभूषण के रूप में भी जाना जाता है। उथरा डोम के नौवें दिन उत्सव बड़े पैमाने पर शुरू होते हैं। त्यौहार का दसवां दिन ओणम के कार्निवाल का सबसे महत्वपूर्ण दिन है। ऐसा माना जाता है कि थिरुवनम पर महाराजा बलि महाबली की आत्मा केरल राज्य का दौरा करती है, इसलिए उत्सव सुबह से ही शुरू हो जाता है।
ठीक है यार, कहाँ हम हमें नहीं दिख रहा, हमारा तो हमारे वाले में जानते हो कितना दिख रहा है लाइक, हमारे वाले पे दिख रहा है 616। विश्व जल सप्ताह 2021 की थीम क्या है? वर्ल्ड वाटर वीक की थीम क्या है? ये है building resilience faster. World water week जो 23 से लेकर 27 अगस्त तक मनाया गया, 23 से लेकर 27 अगस्त तक मनाया गया, इसकी थीम है बिल्डिंग रेजिलियंस फास्टर। अच्छा, वर्ल्ड वाटर डे कब मनाया जाता है बता सकते हो? वर्ल्ड वाटर डे कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड वाटर डे आपका मनाया जाता है प्रत्येक 22 मार्च को। कब मनाते हैं? 22 मार्च को। अब 618 हुआ है, ठीक है। अगस्त का सीए काफी ज्यादा है, नहीं यार काफी सारी इंपॉर्टेंट न्यूज है। टोक्यो ओलंपिक भी रहा ना इसमें। टोक्यो पैरालंपिक 2021 में भारत के नए ध्वजवाहक कौन बने हैं? तो टोक्यो पैरालंपिक में भारत के नए ध्वजवाहक बने हैं टेकचंद। टेकचंद कौन है? जैवलिन थ्रोवर है। क्या करते हैं? जैवलिन थ्रोवर हैं। मरियप्पन थंगावेलु जो कि ऊंची कूद खेलते हैं, उनको यहाँ पर ज्वाइन करना था बट वो नहीं ज्वाइन कर पाए क्योंकि कोविड नाइन्टीन के चक्कर में वो फंस गए थे। हाल ही में जारी वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक 2021 में भारत का कौन से नंबर पर आया है? तो वैश्विक यानी कि आपका मैन्युफैक्चरिंग रिस्क इंडेक्स, आप मानेंगे नहीं लेकिन इसमें भारत दूसरे नंबर पर है। पहले नंबर पे आपका चाइना है और तीसरे नंबर पर आपका यूएसए है, दूसरे नंबर पर आपका इंडिया है। यानी कि भारत में जो मैन्युफैक्चरिंग डेवलपमेंट है यानी कि रिस्क जो है वो काफ़ी कम है। आप यहाँ पे आराम से मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगा सकते हैं। कंपनी में, कंट्री में कितने अच्छे आराम से रीस्टार्ट की जा सकती है मैन्युफैक्चरिंग, टैलेंट एंड लेबर कितने आराम से मिलेगा, ऑपरेटिंग कॉस्ट कितनी कम आएगी, रिस्क कितना कम है, इन पर आधारित है ये इंडेक्स, जिसमें चीन पहले स्थान पर है, अमेरिका तीसरे स्थान पर है और भारत जो है वो दूसरे सबसे अधिक मांग वाला विनिर्माण गंतव्य बन गया है। ठीक है, आगे इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी सेफ सिटीज इंडेक्स 2021 में दुनिया के किस शहर को प्रथम स्थान हासिल हुआ? यानी कि दुनिया का सबसे सेफ सिटी कौन सा है? यह है डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन। कौन सी राजधानी है? किसकी राजधानी है? डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन। अगर आपको याद हो, डेनमार्क कोपेन डेनमार्क में एक आइलैंड बन रहा है जिसका नाम है लिनेटे होम। लिनेट होम जो है ये डेनमार्क का एक आर्टिफिशियल आइलैंड है जो डेनमार्क यहाँ पर क्रिएट कर रहा है, क्योंकि डेनमार्क को डर है कि कहीं भविष्य में वो डूब ना जाए, तो कम से कम एक ऐसे आइलैंड का निर्माण कर लिया जाए जहां पर हम लोग रह सके। एक एनर्जी आइलैंड भी वो जो है वो आर्कटिक सागर में वहां पर बना रहे हैं, नॉर्थ अटलांटिक सागर में वहां पर बना रहे हैं, तो नॉर्थ सी भी उसे कह सकते हो, उत्तरी सागर भी कह सकते हो। तो उधर वो बना रहे हैं, एक आर्टिफिशियल आइलैंड बना रहे हैं जहां पे पूरी एनर्जी के लिए काम किया जाएगा। और अभी हाल ही में हमने डेनमार्क के साथ समझौता किया है ताकि हमारे यहाँ जो विंड एनर्जी है उसको डेवलप किया जा सके।
अफगानिस्तान से भारतीयों को निकालने के लिए, भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए भारत के इस मिशन को क्या नाम दिया गया है? अफगानिस्तान से भारतीय नागरिकों को निकालने के लिए भारत के इस मिशन को नाम दिया गया था ऑपरेशन देवी शक्ति। तो ऑपरेशन अफगानिस्तान से अपने नागरिकों को निकालने के लिए भारत के जटिल मिशन ऑपरेशन देवी शक्ति नाम दिया गया है। भारत ने 16 अगस्त से काबुल के दिल्ली से लगभग चार चालीस भारतीयों को एयरलिफ्ट करके अपना निकासी मिशन शुरू किया था और तब तक 800 से अधिक लोगों को निकाला जा चुका है। जर्मनी में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया जाएगा? मैं थोड़ा सा फास्ट कर रहा हूं। जर्मनी में जो भारत के अगले राजदूत होंगे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि संजय राणा, संजय राणा जो हैं ये बुल्गारिया में है। कहां पर है? बुल्गारिया में। हरीश पार्वतनेनी, ये राइट आंसर है, हरीश पार्वतनेनी। आलोक रंजन झा की हम लोग बात करें तो ये बेलारूस में है भारत के, तो इन बेलारूस की राजधानी है मिन्स्क, बुल्गारिया की राजधानी है सोफिया। और मनप्रीत वोरा के बारे में आपको पता ही है, ये ऑस्ट्रेलिया और नारू में है, ऑस्ट्रेलिया और नाउरू में भारत के उच्चायुक्त हैं, हाई कमिश्नर के तौर पर हैं, ठीक है। एनबीए चैंपियनशिप रोस्टर में शामिल होने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो पहले भारतीय कौन बने हैं? उनका नाम है प्रिंस पाल सिंह। उनका नाम क्या है? प्रिंस पाल सिंह। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। आज यार हजार लाइक होने चाहिए थे। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय कुत्ता दिवस कब मनाया जाता है? डॉग डे। कुत्ता अच्छा नहीं लगता बोलने में, कुत्ता ऐसा लगता है गाली दे रहे हैं, तो डॉग डे कब मनाते हैं? हिंदी इंग्लिश में बात करते हैं। अच्छा, रिचार्ज खत्म हो रहा है लोगों का, बचा के रखा करो मेरे लिए। देखो कितने कम लोग हो गए यार, हैं? नाक ही कटा दो तुम लोग मेरी पूरी तरीके से। बड़ी मेहनत से क्लास लेके आओ। कब मनाया जाता है इंटरनेशनल डॉग डे? कब मनाते हैं बताओ? सही आंसर नहीं आ रहे अभी। कोई लोग कह रहे हैं उन्नीस अगस्त को मनाते हैं, छब्बीस अगस्त को मनाते हैं भैया। C is the right answer. International dog day कब मनाते हैं? छब्बीस अगस्त को, ठीक है। चलो इतना बहुत है। तीस अगस्त से संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास काजिंद इक्कीस भारत और किस देश के बीच शुरू होगा? तो काजिंद जो है भारत और कजाकिस्तान के बीच में मनाया जाता है, मतलब किया जाएगा। भारत और कजाकिस्तान के बीच में जो संयुक्त ये अभ्यास होगा ये पांचवां संस्करण होगा और ये कजाकिस्तान के आयसा बीबी में आयोजित होगा। जो मैं टिक कर रहा हूं केवल उतना पढ़ो। भारत और कजाकिस्तान का संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास काजिंद तीस अगस्त से ग्यारह सितंबर तक आयोजित होगा। यह प्रशिक्षण अभ्यास पांचवां संस्करण था, हो गया, मतलब आयोजित हो गया। आयसा बीबी। कजाकिस्तान की बात कर लें तो कजाकिस्तान आप देख सकते हैं, ये कजाकिस्तान में अरल सागर है, बिल्कुल खत्म कर दिया लोगों ने इसको, है ना, नदियों का बहाव बदल बदल के इसको खत्म कर दिया पूरा। ये है बालकस लेक, ये जो आप देख पा रहे हैं ये है कासिम जोमराट टोकराव। कैपिटल कजाकिस्तान की नूर सुल्तान है। मुद्रा चलती है टेंगे, मुद्रा क्या चलती है? टेंगे।
इंपॉर्टेंट प्रश्न, छा जाने वाला प्रश्न, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020। देखिए भाई, साहित्य अकादमी पुरस्कार जो है इसकी शुरुआत 1955 में की गई थी। हिंदी के लिए पहला साहित्य अकादमी पुरस्कार किसको दिया गया था? हिंदी के लिए पहला साहित्य अकादमी पुरस्कार माखन लाल चतुर्वेदी जी को दिया गया था। किसको दिया गया था? माखन लाल चतुर्वेदी जी को दिया गया था। उनकी पुस्तक, उनकी काव्य संग्रह हिम तरंगिणी के लिए, हिम तरंगिणी के लिए। इस बार जो ये दिया गया है यशोधरा मिश्रा और ओमनचरी एन एन पिल्लई को उड़िया और मलयालम भाषा के लिए दिया गया है। एक्चुअल में ये 24 भाषाओं में दिया जाता है। अप्रैल में ये 20 भाषाओं में दे दिया गया था, 4 भाषाएं बाकी थी तो उसके लिए अभी हाल फिलहाल दे दिया गया है। तो यशोधरा मिश्रा और ओमचरी एन चिल्लई पिल्लई को, एम एन एन पिल्लई को ओडिया और मलयालम में उनके उत्कृष्ट कार्यों के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, समुद्र कला घरा ओमचेरी एन एन पिल्लई को उनके काम आकस्मिकम ओमचरिते ओमरा किल ओरम, छोड़ दो इसको मत पढ़ो। 2020 की घोषणा की गई थी जिसमें से 20 भारतीय भाषाओं को दिए गए थे, 4 रह गए थे। अंग्रेजी सहित 24 भाषाओं में दिया जाता है। इस बार हिंदी के लिए जो दिया जा रहा है वो टोकरी में दिगंत थेर कथा है, ये अनामिका जी को दिया गया। जबकि अंग्रेजी में अरुंधति सुब्रमण्यम को when a God is traveller poetry के लिए दिया गया है। तो अंग्रेजी और हिंदी का याद रखेंगे, इस बार ये दिया गया। ठीक है, प्राइज मनी 1 लाख रुपए दी जाती है, प्राइज मनी 1 लाख रुपए दी जाती है और ताम्र प्रतिमा दी जाती है, उस पर साहित्य अकादमी लिखा होता है। ठीक है, हाँ आगे चलते हैं। सहकारिता मंत्रालय में संयुक्त सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? कहीं जाओ नहीं भाई, कहाँ जा रहे हो आप? थोड़ा रह गया, आप भाग रहे हो यार, हैं? मतलब मैं 2 घंटा पढ़ा सकता हूं, आप 2 घंटा पढ़ नहीं सकते हो, गजब बेइज्जती कर रहे हो। ठीक है, तो सहकारिता मंत्रालय संयुक्त सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किए गए हैं अभय कुमार सिंह। किसको नियुक्त किया गया है? अभय कुमार सिंह को। अभय कुमार सिंह को जो अभी नया मंत्रालय बना ना, सहकारिता मंत्रालय, वो किसके पास है? वो अमित शाह के पास है। मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन वो किसके पास है? अमित शाह के पास। तो उसके जो सचिव बने हैं वो हैं अमित कुमार सिंह। सीमा सुरक्षा बल का महानिदेशक, बीएसएफ के महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो बीएसएफ के जो महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं वो हैं पंकज कुमार सिंह। बीएसएफ की बात करें तो बीएसएफ जो है इसके इसकी जो स्थापना हुई थी वो खुसरू फार्मरूज रुस्तम जी ने की थी। किसने की थी? खुसरू फारामुर्ज रुस्तम जी जी ने की थी। इसका जो टैगलाइन होता है बीएसएफ का वो होता है ड्यूटी ऑन टू डेथ, यानी कि मृत्यु पर्यंत कर्तव्य, ड्यूटी ऑन टू डेथ, मृत्यु पर्यंत कर्तव्य। तो पंकज कुमार सिंह जी को अभी हाल ही में नियुक्त किया गया है और ये बीएसएफ के महानिदेशक के रूप में कार्यरत है। एसएस देसवाल के सेवानिवृत्त होने के बाद इन्होंने कार्यभार संभाला है। अभी तक क्या कौन थे? एसएस देसवाल थे। कर्नाटक के बाद नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 को लागू करने वाला कौन सा राज्य देश का दूसरा राज्य बन गया है?
तो जो राज्य दूसरा राज्य बना है वो है मध्य प्रदेश। कर्नाटक के बाद दूसरा राज्य जिसने नई शिक्षा नीति को अपना लिया है वो है मध्य प्रदेश। 26 अगस्त 2021 को किस देश ने भुगतान के लिए क्रिप्टो करेंसी को मान्यता देने की बात कही है कि अब हम भुगतान के लिए क्रिप्टो करेंसी को मान्यता देने जा रहे हैं? तो यह है क्यूबा, जहां एल सल्वाडोर जो है उसने तो पूरी तरीके से बिटकॉइन को लीगल टेंडर घोषित कर दिया है, यानी कि बिटकॉइन जो है वो वहां पर लीगल टेंडर के रूप में कार्य कर रहा है। हाँ, 1 दिसंबर 1965 को बीएसएफ की स्थापना हुई थी, करेक्ट। 1 दिसंबर 1965 को बीएसएफ की स्थापना हुई थी, ये मैं बताना भूला ना, 1 दिसंबर 1965 को। Thank you Dinesh. Cuba की राजधानी बताओगे? हवाना। क्यूबा की राजधानी क्या है? हवाना। क्यूबा की राजधानी हवाना, याद रखिएगा। हम्म। अगस्त 2021 में किस राज्य ने एक नई योजना मेरा काम और मेरा मान शुरुआत किया है? तो ये है पंजाब सरकार। पंजाब सरकार ने क्या किया है कि 27 अगस्त 2021 को एक नई योजना मेरा काम मेरा मान को मंजूरी दी है। यह राज्य में बेरोजगार युवाओं को अपने कौशल को सुधारने और नौकरी पाने में मदद करेगा। इसमें 12 महीने की अवधि के दौरान प्रति माह 2500 रुपए एज ए रोजगार भत्ता आप समझ लो या एज ए ट्रेनिंग फीस समझ लो, 2500 रुपए रोजगार सहायता के रूप में दिया जाएगा। पीसी जो है, पीसो जो है वो करेंसी है। बहुत बढ़िया। अगस्त 2021 में अंतर्राष्ट्रीय सैन्य और तकनीकी फोरम आर्मी 2021 का आयोजन कहां किया गया? ये एक्चुअल में एक एक्सपो था जहां पे विदेशों से लोग आ रहे थे, अपने अपने डिफेंस ऑपरेटर्स को दिखा रहे थे, डिफेंस इक्विपमेंट को दिखा रहे थे कि हमारे पास ज्यादा बढ़िया हथियार है। तो ये आयोजन किया गया है मॉस्को। मॉस्को कहाँ है? रशिया में। रशिया की राजधानी क्या है? मॉस्को में इसको आयोजित किया गया। इसमें तकरीबन 70 देशों ने पार्ट लिया और 730 से ज्यादा रूसी हथियार और रक्षा उत्पादन रखे गए। ये इस फोरम का सातवां संस्करण था, आर्मी 2021। कहां आयोजित किया गया? रशिया के मॉस्को में। दिल्ली में आम आदमी पार्टी ने देश के मेंटर्स कार्यक्रम के लिए ब्रांड एम्बेसडर किसे नामित किया? ठीक है, देश का मेंटर्स के रूप में नामित किया है अरविंद केजरीवाल जी ने सोनू सूद को। किसको नामित किया है? सोनू सूद को। अगली जानकारी आखिरकार ये आई गए, आईटीबीपी के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आईटीबीपी के नए महानिदेशक बने हैं संजय अरोड़ा। भारत में हर साल राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? भारत में हर साल राष्ट्रीय खेल दिवस जो है ये 29 अगस्त को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 29 अगस्त को। मेजर ध्यानचंद जी के खेल के जन्म दिवस पर इसको, मतलब मेजर ध्यानचंद जी के जन्म दिवस पर इनको मनाते हैं। मेजर ध्यानचंद द्वारा 1928, 1932, 1936 में ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाली हॉकी टीम का वो हिस्सा रहे थे और इस दिवस को पहली बार 2012 में मनाया गया था। इसी के जरिए फिट इंडिया मूवमेंट की भी शुरुआत हुई है। पहली बार ये 2012 में मनाया गया था। नेपाल के नए सेना प्रमुख के रूप में कौन नियुक्त किए गए हैं? तो नेपाल के नए सेना प्रमुख के रूप में नियुक्त किए गए हैं प्रभु राम शर्मा। प्रभु राम शर्मा जो हैं उनको विद्या देवी भंडारी जो नेपाल की राष्ट्रपति हैं उन्होंने प्रमुख नियुक्त किया है, सेना प्रमुख नियुक्त किया है। थल सेना प्रमुख नेपाली सशस्त्र बलों का सर्वोच्च नेता और मुख्य कार्यकारी होते हैं।
हाँ जी, Sanjay Arora is the right answer. तीन सितंबर 2021 को अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन करेगा? तो तीन सितंबर 2021 को अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन की मेजबानी यानी कि इंटरनेशनल क्लाइमेट समिट, इसकी मेजबानी हमने की है, इंडिया ने की है। जबकि एक और क्लाइमेट समिट होने वाली है 26, जिसे कॉप कहते हैं, ये United Nation climate change conference conference ये 31 अक्टूबर से 12 नवंबर को आयोजित की जाएगी। इसके बारे में जरूर याद रखिएगा। ये ग्लासगो स्कॉटलैंड में आयोजित की जाएगी। कहां पे की जाएगी? ग्लासगो स्कॉटलैंड, ठीक है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। आगे जानकारी है, भारतीय महिला टेबल टेनिस खिलाड़ी भाविना पटेल ने टोक्यो पैरालंपिक में कौन सा पदक जीता था? तो उन्होंने वहां पे सिल्वर मेडल जीता है और भारतीय पैरालंपिक में लगभग 19 पदक जो हैं वो भारत ने जीते हैं। सितंबर में चीन के और पाकिस्तान, थाईलैंड और मंगोलिया द्वारा संयुक्त रूप से कौन सा अभ्यास आयोजित किया गया? तो ये एक नया क्वाड निकल करके आया है, ये है चाइना, पाकिस्तान, थाईलैंड और मंगोलिया। इन्होंने शेयर डेस्टिनी नाम का एक अभ्यास जो है वो मिलकर के आयोजित किया, शेयर डेस्टिनी आयोजित किया। तो चीन, पाकिस्तान, मंगोलिया और थाईलैंड देश सशस्त्र बल साझा भाग या शेयर डेस्टिनी के रूप में आयोजित करेंगे और इसका अभ्यास चीन में सितंबर 2021 में आयोजित किया जाएगा, जो चारों देश चीन के हेनान प्रांत में, हेनान प्रांत में इसको आयोजित कर रहे हैं। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा किस माह को पोषण माह के रूप में मनाया जाएगा? पोषण का फुल फॉर्म याद रखिएगा, इसकी टैगलाइन याद रखिएगा। पोषण अभियान जो है इसकी टैगलाइन है सही पोषण देश रोशन, सही पोषण देश रोशन। Women and child development ministry द्वारा मनाया जाता है, इसको मनाया जा रहा है। और वर्तमान समय में स्मृति जुबिन ईरानी जो है वो महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं। सही पोषण देश रोशन जो है ये सितंबर माह को कई पार्टिकल्स में, कई वीक में बांट रहा है, चार वीक में बांट रहा है और चारों वीक जो है अलग अलग थीम पर चलेंगे। तो इस बार जो पोषण माह है वो वृक्षारोपण अभियान के ऊपर केंद्रित रहने वाला है। पोषण का फुल फॉर्म है PM overarching scheme for holistic nutrition, PM overarching scheme for आपका होलिस्टिक न्यूट्रिशन। हाल ही में किस केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने कहां पर माई पैड माई राइट परियोजना का उद्घाटन किया? तो ये उद्घाटन उन्होंने त्रिपुरा में किया है ताकि महिलाओं की ओर स्वच्छता की ओर ध्यान दिया जा सके और जो आदिवासी महिलाएं हैं वो हाइजीनिक रहे, तो इसके लिए उन्होंने एटीएम वैन का भी शुभारंभ वहां पर किया था। त्रिपुरा की राजधानी, त्रिपुरा की राजधानी, त्रिपुरा की राजधानी क्या है? अगरतला। और वर्तमान समय में रमेश बैस जो हैं वो आपके गवर्नर हैं, विप्लव कुमार देव जो हैं वो चीफ मिनिस्टर हैं। आरबीआई ने भारत से नेपाल के लिए प्रति लेन देन प्रेषण सीमा पचास हजार रुपए से बढ़ाकर कितनी कर दी है? अब आप नेपाल से जो लेन देन है वो दो लाख रुपए तक कर सकते हैं। नेपाल की राजधानी काठमांडू, राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी है ना, प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउबा।
किस मंत्रालय ने नए वाहनों के लिए एक नया पंजीकरण मार्ग यानी भारत श्रृंखला लॉन्च किया है? कई सारे ऐसे प्रोफेशनल्स होते हैं जैसे कि आपके जो सरकारी नौकरी में काम करते हैं, लगातार उनको अपनी जगह बदलनी पड़ती है, तो उनके साथ सबसे बड़ा हेडेक ये हो जाता है कि गाड़ी जो ले लेते हैं, अगर मान लो लखनऊ में ली है तो उन्हें जब मुंबई जाना है तो उसके हिसाब से रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, यहाँ का रजिस्ट्रेशन छोड़ना पड़ेगा फिर वहाँ पे। तो इस सब चक्करों से छुटकारा पाने के लिए एक भारत सीरीज नंबर लॉन्च किया गया है। इसको गाड़ी खरीदते समय आप ले सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको किसी ऐसी सर्विस में होना ज़रूरी है जो ट्रांसफरेबल हो। कई बड़ी बड़ी कंपनियों के अंदर भी ये सुविधाएं दी जा रही हैं। तो ministry of road transport and highways ने इसको शुरू किया है और बीएस श्रृंखला वाले मार्क वाले वाहन जो होंगे उनको नए पंजीकरण चिन्ह असाइन किए जाएंगे, जिसमें शुरुआत जो होगी वो बीएच से होगी। अभी तक जैसे मान लो यूपी का कोई नंबर है तो यूपी अठहत्तर लिखा जाता है, ठीक है, तो एक राज्य से दूसरे राज्य में इसको ट्रांसफर किया जाएगा, ठीक है। उसके आगे आपके क्या होंगे नंबर वगैरह कुछ इस तरीके के होंगे, देख लीजिए। उससे पहले ट्वेंटी वन लिखा होगा, जिस राज्य में आप वहाँ, जो जिस ईयर आप वाहन लेंगे, वाहन लेंगे उसको लिखा होगा। फिर बाद में बी एच लिखा होगा, फिर बाद के एक दो तीन चार, चार नंबर आपके, आपके आ, नंबर रहेंगे और फिर उसके बाद दो एल, आपके अल्फ़ाबेट रहेंगे। तो इसका पूरा फॉर्मेट देख लीजिए, पहले ईयर है फिर बी एच लिखा होगा। तो इस तरीके से ये नंबर यहाँ पर इशू किए जाएंगे। तो दोस्तों ये था हमारा अगस्त का पूरा कंप्लीट current affairs. थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगा है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी और उम्मीद करते हैं कि आपको ये मज़ा आया होगा, current affairs आपने किया होगा। और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद क्योंकि आप लोगों ने काफ़ी सारे लाइक भी किए वीडियो को। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही रखते हैं और कल सुबह मिलते हैं, सुबह सुबह सात बजे current affairs पे, डेली current affairs कल सुबह देखते हैं। तो thank you so much, bye bye, take care, ध्यान रखिएगा अपना, है ना। अच्छा जाते जाते दस लोग और लाइक कर दो, साढ़े छः सौ लाइक करा के जाते हैं, क्या कहते हो? और सुनाओ क्या चल रहा है? सब बढ़िया चल रहा है? बढ़िया बढ़िया। हम्म। दोबारा करवा दीजिए, दोबारा करवा दे, चलो चलो, हाँ धन्यवाद। नहीं नहीं डिसलाइक मत करो, हम्म, मज़ा आया, हम्म, हो गया पूरा कंप्लीट हो गया, कुछ भी और छूटा नहीं है, सारी न्यूज़ इंपॉर्टेंट हो गई है। अब तो नाम ले लो, अरविंद कुमार यादव ले लिया भाई। हम्म। त्रिपुरा के गवर्नर सत्यदेव नारायण आर्य हैं। रमेश बैस थे ना, कहाँ के रमेश बैस? देख लेना एक बार, कंफर्म कर लेना, तुम लोग कंफ्यूज कर देते हो। कर दो जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है, बस दस बचे हुए हैं, फटाक से कर दो, सात बचे हुए हैं बस। बोले ना गुरुदेव, आप कभी कभी बहुत लालची बन जाते हैं। क्या मांग रहा हूं भाई मैं तुमसे? खाना खा लें सर, ये सफिशिएंट है। हाँ मोर देन सफिशिएंट है, आप अच्छे से कर लें बस। इसको मैं, मैं पीडीएफ अभी आपको उपलब्ध करा देता हूँ, पीडीएफ आप कर लें बस। अच्छा रमेश बैस को झारखंड बुला लिए, ठीक ठीक ठीक, दिमाग में उल्टा ही चल रहा था। चलो मिठाई कब खिला रहे हो, किस चीज़ की? इसको देख लेना है ना, सत्यदेव नारायण आ रहे हैं त्रिपुरा के। हाँ हाँ सत्यदेव नारायण आ रही हैं।
एक ही पेपर शिफ्ट किया, से सेंड किया था, देखा नहीं अभी मैंने। सिक्स फोर्टी सिक्स हो गया। हाँ कर दो भाई, लाइक कर दो। चलो ठीक है, आज के लिए इतना ही रखते हैं। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना। प्रिंटेबल पीडीएफ मिल जाएगी इसकी, कल मिल पाएगी।